Hello, welcome welcome welcome. एक नए एक्सपेरिमेंट आपके पढ़ाई के साथ। देखो, सिलेक्शन उसी का होता है ना जो रैट रेस से अलग होके और फिर तैयारी करता है। देखो, दौड़ तो सारे लोग रहे हैं, 20 लाख 21 लाख लोग दौड़ रहे होंगे, लेकिन उसमें से कुछ हजार लोग सेलेक्ट होंगे। पता है क्यों? क्योंकि वो लोग ही अलग रास्ते पे कुछ अलग तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं। ठीक है, वैसे आपके पास बहुत सारी वीडियोस हमारी भी और बाकियों की भी पड़ी होंगी यूट्यूब पे, 10 घंटे 12 घंटे 20 घंटे, लेकिन अगेन मैं बोलूंगा आपको कि रैट रेस से अलग हटके जो मैं अभी पढ़ाने वाला हूं उस तरह केमिस्ट्री पढ़ें तो शायद आप सिलेक्शन के नजदीक जाएं। करना क्या है कि मैं आपको पूरी केमिस्ट्री यहां 50 या 60 पन्नों में निकाल के दे रहा हूं। एनसीईआरटी का हर वो पॉइंट जहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं यहां पे कवर्ड है, यहां पे सारे 50-60 पॉइंट में, 50-60 पेजेस में कवर्ड है। अब या तो आप एनसीईआरटी के वो दो बुक्स पढ़ें आराम से, या तो बच्चों आप इस नोट्स को बहुत डीपली पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि हर एक पॉइंट, हर एक लाइन, हर एक वर्ड इंपॉर्टेंट है और ये सिलेक्शन तक पहुंचा सकता है। करना कैसे है देखिएगा, ये एक पॉडकास्ट है तो ऐसे वीडियो मत देखिए कि मैं अच्छा लग रहा हूं, बुरा लग रहा हूं, क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा। इसमें क्या करना है, आपको ईयरफोन्स लगाने हैं और बहुत आराम से बैठ के आपको सोचना है कि मैं क्या बोल रहा हूं। जैसे मैंने कोई डेफिनेशन दिखाया, आप सोचो कि हाँ यही तो मैंने पढ़ा था, तो ये याद होगा। जब आप सोचते हो कोई चीज को ना दिमाग में 10 बार 15 बार, तो वो याद होता है। हमें याद करना है। एक्चुअली एनटीए क्या करता है, देखो फिजिक्स हो और फिजिकल केमिस्ट्री हो, इसमें आपका आईक्यू चेक होता है कि आपने जो पढ़ा उसको आप अप्लाई कर रहे हो कि नहीं, उसको आपको फॉर्मूला जो आपने रटा है क्या उसको अप्लाई कर पा रहे हो क्वेश्चंस में, तो आपको वहां पे आईक्यू टेस्ट होता है। लेकिन जो ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और बायो है उसमें दिमाग टेस्ट होता है कि मेमोरी कितना है। तो मेमोरी टेस्ट है ये ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और बायो, तो इसको सोचना पड़ेगा, बार बार नसों को तनाव देना पड़ेगा, तब जाके इसमें बैठेगा वो। तब जब सब कुछ याद रहेगा ना, तब आपके मार्क्स वहां बढ़ेंगे। तब आप कहते हो ना कि सर इतने पे स्टक हो गया, नंबर नहीं बढ़ रहे, ये हो रहा वो हो रहा। और एनसीईआरटी बच्चों जब आप बहुत बार पढ़ेंगे, ट्रस्ट मी, एनसीईआरटी के लाइन से ही आता है और उसी को बार बार देखने से सिलेक्शन होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। पी ब्लॉक से मैं स्टार्ट करूंगा। जो मैं बोल रहा हूं, अगर आपका चैप्टर वीक है तो आप एनसीईआरटी भी सामने रखिए और सोचिए, और अगर आपको याद है तो बस आप सोचिए, विजुअलाइज करिए जो मैं बोल रहा हूं, ठीक है। तो चलिए एक स्माइलिंग फेस देते हुए हम स्टार्ट करें पी ब्लॉक। तो देखो भाई, पी ब्लॉक जैसे ही खोला आपने, बोरोन फैमिली वाला चैप्टर खोलना।
तो देखो पहला लाइन जो लिखा हुआ है इसमें वो कुछ ऐसा लिखा है कि पी ब्लॉक एलिमेंट कहते किसको है, तो लास्ट इलेक्ट्रॉन जिसका आउटर मोस्ट पी सबसेल या फिर लास्ट इलेक्ट्रॉन जिसका आउटर मोस्ट पी ऑर्बिटल में जा रहा है। अच्छा, इसको एक और तरीके से हम बोल सकते हैं कि लास्ट इलेक्ट्रॉन जिसका आउट एनपी ऑर्बिटल में जा रहा है, आउटर मोस्ट सेल बोलो, आउटर मोस्ट ऑर्बिटल बोलो, आउटर मोस्ट या फिर एनपी बोल दो, तो लास्ट इलेक्ट्रॉन जिसका एनपी ऑर्बिटल में जा रहा है उसको हम पी ब्लॉक एलिमेंट कहते हैं। अच्छा, जैसे सेकेंड लाइन पे आते हैं, जैसे एस में एक ऑर्बिटल होता है, पी में तीन, डी में पांच, एफ में सात, तो पी में तीन ऑर्बिटल है। अच्छा ये बताओ कि एक ऑर्बिटल में कितने होते हैं इलेक्ट्रॉन? दो। तो दो इलेक्ट्रॉन है, पी में तीन ऑर्बिटल है, तो टोटल छह इलेक्ट्रॉन होगा। इसका मतलब हो गया कि पी में टोटल छह इलेक्ट्रॉन है, इसका सीधा मतलब है कि पी में छह ग्रुप्स हैं। कौन कौन से ग्रुप्स हैं? तो ग्रुप तेरह, ग्रुप चौदह, ग्रुप पंद्रह, ग्रुप सोलह, ग्रुप सत्रह और ग्रुप अठारह। तो ग्रुप तेरह जो है उसको हम बोरोन फैमिली कहते हैं, ग्रुप चौदह जो है उसको कार्बन फैमिली कहते हैं, ग्रुप पंद्रह को नाइट्रोजन फैमिली या निक्टोजेंस या निकोजेंस भी कई जगह लिखा गया है, ग्रुप सोलह को ऑक्सीजन फैमिली या चाल्कोजेंस, ग्रुप सत्रह को हैलोजन फैमिली बोला गया है, ग्रुप अठारह को बच्चों क्या बोला गया है? इनर्ट गैस या नोबल गैस। अच्छा, इसके बाद का जो पॉइंट आता है ना वो ऐसा आता है कि सर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है। तो जैसा मैंने बताया कि छह इलेक्ट्रॉन है इसमें पी ब्लॉक में, और एक और चीज बता दूं कि पी ब्लॉक से पहले एस ब्लॉक आ चुका है, पी ब्लॉक से पहले एस ब्लॉक आ चुका है, तो एस कंप्लीटली फिल्ड होगा तब पी में आप आ रहे हो। तो एन एस टू है, एन में एस में कंप्लीटली फिल्ड है, एस कंप्लीटली एन एस टू, और एनपी में छह इलेक्ट्रॉन है तो एनपी वन टू सिक्स, तो आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या बन गया? N S two N P one two six. N S two N P one बोले तो बोरोन फैमिली, N S two N P two बोले तो कार्बन फैमिली, N S two N P three बोले तो नाइट्रोजन फैमिली या निकोजेंस, N S two N P four बोले तो ऑक्सीजन फैमिली या चाल्कोजेंस, N S two N P five बोले तो हैलोजेंस, N S two N P six बोले तो इनर्ट गैस या नोबल गैस। क्लियर हो गया यहां तक? अब आते हैं कि सर इसमें देखो आपके पास जनरल हो गया, ये हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट आता है आपके पास कि ग्रुप ऑक्सीडेशन नंबर यानी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर। किसी भी ग्रुप का ग्रुप ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालते हो? किसी भी ग्रुप का ग्रुप ऑक्सीडेशन नंबर यानी कि मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर। अब ये मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालते हो? एस और पी वाले इलेक्ट्रॉन को ऐड कर दो तो आपको ग्रुप ऑक्सीडेशन नंबर यानी कि मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर निकल जाएगा। अब बोरोन फैमिली में N S two N P one है, एस और पी जोड़ो प्लस थ्री, तो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर निकल गया। कार्बन फैमिली में N S two N P two है तो खट से आप एस और पी जोड़ोगे, टू और टू फोर हो गया, plus four. Maximum oxidation number N S two N P three में एस और पी जोड़ने से फाइव आ रहा है, N S two N P four में एस और पी जोड़ने से प्लस सिक्स आ रहा है, N S two N P five में आपके पास प्लस सेवन आ रहा है, N S two N P six में प्लस एट आ रहा है। तो group oxidation number, maximum oxidation number निकल गया plus three, plus four, plus five, plus six, plus seven, plus eight.
अच्छा, इसके अलावा भी अदर ऑक्सीडेशन स्टेट भी एग्जिस्ट करता है, और अदर ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने का एक तरीका है। आप क्या करो, NH2 को छुपा दो। तो जैसे ही आपने NH2 छुपाया, और मैं आगे बताऊंगा क्यों छुपा रहा हूं, इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से। जैसे ही आप NH2 छुपाया तो क्या बचा, NP1, मतलब ये प्लस वन भी शो करेगा। आप कार्बन फैमिली में NH2 छुपाओ, plus two, similarly plus three, plus four, plus five, plus six show करता है। तो आपको दो तरह के ऑक्सीडेशन स्टेट अभी तक बता दिए, एक तो ग्रुप ऑक्सीडेशन स्टेट और दूसरा मैंने क्या बता दिया कि, अ, NH2 छुपाने से plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, plus six, बिल्कुल सही है। लेकिन एक बात और समझनी पड़ेगी, कार्बन फैमिली में CH4 भी तो होता है, हाइड्राइड्स भी तो बनाते हैं। तो यार कार्बन फैमिली हाइड्राइड्स भी बनाता है, CH4 example लेते हैं तो हाइड्रोजन पे प्लस वन, चार हाइड्रोजन प्लस फोर, तो कार्बन पे आ जाएगा खट से माइनस फोर। क्लियर हुआ? तो कार्बन फैमिली कौन कौन से ऑक्सीडेशन स्टेट अभी तक दिखाया, तो एक तो प्लस फोर, दूसरा प्लस टू और minus four because of the hydride. Boron family में दो ही है, प्लस थ्री प्लस वन। चलो समझ गया। अब आते हैं किस पे, कि नाइट्रोजन फैमिली पे। NH2 NP3 की वजह से मैक्सिमम तो प्लस फाइव आ चुका था, NH2 छुपाने से प्लस थ्री आ चुका था, लेकिन हाइड्राइड्स भी तो होता है, नाइट्रोजन फैमिली हाइड्राइड्स भी तो बनाएगा, तो minus three, H N H three है तो H पे प्लस वन है तो प्लस थ्री हो गया, तो सामने वाले पे माइनस थ्री चला गया। बहुत बढ़िया। फिर क्या होगा, NH3 के बाद अब आ जाते हैं ऑक्सीजन फैमिली पे। ठीक है, ऑक्सीजन फैमिली आपके plus four, sorry plus six होगा मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट, प्लस फोर होगा NH2 हटा के इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से। अब आ जाते हैं कि बाकी आप देखोगे O2 F2 भी तो सुनते हो, तो ऑक्सीजन फैमिली फ्लोराइड्स भी तो बनाएगा, O2 F2 में वो प्लस टू शो करता है। बाकी ऑक्सीजन फैमिली वाटर भी तो बनाता है, इन दैट केस वो माइनस हाइड्राइड भी बनाएगा, इन दैट केस वो माइनस टू भी शो करता है। तो ऑक्सीजन फैमिली क्या क्या शो कर रहा है आपके पास, प्लस सिक्स, आपके पास प्लस फोर, प्लस टू और माइनस टू भी शो कर रहा है। प्लस टू क्यों, फ्लोराइड्स के केस में, माइनस टू क्यों, हाइड्राइड्स के केस में। अब आते हैं बच्चे आपके पास हैलोजन में। तो एक शॉर्ट ट्रिक बन गया यहां पे कि ऑक्सीजन फैमिली जो है माइनस टू से लेकर के प्लस एट तक, हाँ प्लस एट नहीं प्लस सिक्स तक, माइनस टू से लेकर के प्लस सिक्स तक सारे इवन वाले बना रहा है वो। तो देखो माइनस टू बना रहा है, प्लस टू भी बना रहा है, प्लस फोर भी बना रहा है, प्लस सिक्स भी बना रहा है। तो माइनस टू से प्लस सिक्स तक सारे इवन वाले ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। अब इसी बिहाफ पे मैं हैलोजन भी रटा देता हूं। तो माइनस वन से प्लस सेवन तक सारे ऑड वाले, जैसे ये माइनस टू से प्लस सिक्स है, अब एक एक और कमा जाओ, माइनस वन से प्लस सेवन तक सारे ऑड वाले। तो प्लस सेवन तो समझ आता है ग्रुप ऑक्सीडेशन नंबर, प्लस टू छुपाने से प्लस फाइव समझ में आ गया, प्लस थ्री भी शो करता है, माइनस प्लस वन भी शो करता है और माइनस वन भी शो करता है। तो minus one, plus one, plus three, plus five, plus seven, all odd oxidation number between minus one and plus seven.
क्लियर हुआ? चलते हैं हेलोजन फैमिली पे। तो देखो N S two N P six है, प्लस एट होगा, प्लस सिक्स होगा, प्लस फोर भी होता है, प्लस टू भी होता है। तो यहां पे एट से टू तक सारे डिक्रीजिंग ऑर्डर में आप याद कर लीजिए, ठीक। तो यहां तक सारे ऑक्सीडेशन नंबर मैंने आपको क्लिक करा दिए, ठीक, भूलोगे नहीं। चलो नेक्स्ट मूव करते हैं। अब आपको मैं बताता हूं कुछ ऑक्सीडेशन नंबर्स, फिर मैं बताता हूं मेटलॉइड्स के बारे में, और तब हम फिर आगे बढ़ेंगे। तो देखो बोरोन फैमिली में आपको याद होगा बैगन, आलू, गाजर इन थैला, boron, aluminium, gallium, indium, thallium. Similarly carbon family में कहे शिवजी सुने प्रभु जी, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड। नाइट्रोजन फैमिली में नहीं पसंद ऐसे सब biscuit, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony और बिस्मथ। ऑक्सीजन फैमिली में ओ स्टाइल से टीपो, oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium. उसके बाद हेलोजन फैमिली में फिर कल बाहर आई आंटी, तो fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. Halogen family Hema, Neelam और करीना, सिनेमा की रानी, तो helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. अब देखो इसमें मैं पहले ऑक्सीडेशन स्टेट चमकाता हूं। ऑक्सीडेशन स्टेट से पहले मैं आता हूं पहले कि ये जो पूरे मैंने ग्रुप तेरह से ग्रुप अठारह पी ब्लॉक आपको बताए, इसमें आपके एक शॉर्ट ट्रिक है जिससे कि आप मेटलॉइड्स याद कर लोगे। कौन सा है वो? तो सीता, गीता, ऐश्वर्या, ये तीन लड़कियां हैं, सीता, गीता, ऐश्वर्या, सब तीनों के तीनों सब ट्यूशन पढ़ने आते। मतलब सीता मतलब सिलिकॉन, गीता मतलब जर्मेनियम और ऐश्वर्या मतलब आर्सेनिक, एएस। सीता, गीता, ऐश्वर्या, सब का मतलब एसबी का मतलब एंटीमनी, ट्यूशन का मतलब टेलूरियम, टीई ट्यूशन टेलूरियम, और पढ़ने का मतलब पीओ पोलोनियम, और आते का मतलब एस्टाटाइन एटी। क्लियर हो गया? तो आपको पी ब्लॉक्स, पी ब्लॉक में मैंने मेटलॉइड बता दिया। सीता, गीता, ऐश्वर्या सब ट्यूशन पढ़ने आते, सेवन मेटलॉइड्स। अब ये मेटलॉइड्स जो है ना, इसके लेफ्ट साइड में देखोगे तो आपको पूरा मेटल्स दिखेगा। अब मेटल कौन कौन सा है? तो भाई एल्युमिनियम, गैलियम, इंडियम, थैलियम। तो बोरोन फैमिली में aluminium, gallium, indium, thallium, these are the metals. Carbon family में टिन और लेड, ये हो गए आपके क्या, मेटल। उसी तरह नाइट्रोजन फैमिली में जो बिस्मथ है वो भी आपके पास मेटल। तो पांच metalloid, sorry seven metalloids, seven metals, and rest all are non metals. चाहे बोरोन हो, चाहे कार्बन हो, चाहे नाइट्रोजन हो, ऑक्सीजन हो, ऑल रिमेनिंग सारे जितने हैं वो सब क्या हो जाएंगे, नॉन मेटल्स। तो सात मेटल, सात metalloid, remaining non metals. Wow, amazing हो गया। चलिए अब इसके बाद मैं ऑक्सीडेशन स्टेट और इसके बाद इनर्ट पेयर इफेक्ट पे जंप कर रहा हूं। देखिएगा होता क्या है बोरोन फैमिली में कि boron, aluminium, gallium, indium, thallium, तो boron family plus three plus one show करता है, लेकिन बोरोन हमेशा प्लस थ्री, एल्युमिनियम हमेशा प्लस थ्री शो करेगा। लेकिन जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं ना, लोअर वाला ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब प्लस वन भी आना स्टार्ट हो जाता है। तो यही गैलियम की बात करोगे ना तो प्लस थ्री प्लस वन दोनों शो कर रहा है, boron plus three, aluminium plus three, but जैसे जैसे नीचे बढ़ोगे गैलियम प्लस थ्री प्लस वन दोनों, इंडियम प्लस थ्री प्लस वन दोनों, थैलियम प्लस थ्री प्लस वन दोनों, लेकिन थैलियम का प्लस वन स्टेबल है। मैं फिर से बता रहा हूं कि बोरोन फैमिली जैसे जैसे नीचे जा रहे हो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल हो रहा है। बोरोन फैमिली में दो ऑक्सीडेशन स्टेट है, प्लस थ्री और plus one. Plus three is the higher oxidation state, plus one is the lower oxidation state. But जैसे जैसे नीचे जा रहे हो lower oxidation state becomes stable. क्यों भाई? अभी आएंगे उसके रीजन पे। तो कैसे हुआ ध्यान दीजिएगा, ऊपर वाले दो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री, जैसे ही दो और नीचे आए तो वो प्लस थ्री प्लस वन दोनों शो कर रहा है, और जैसे ही लास्ट वाले पे आए वो भले ही प्लस थ्री प्लस वन दोनों शो कर रहा है बट स्टेबल इज प्लस वन। लेकिन कार्बन फैमिली पे आ जाते हैं, अगेन ऊपर वाले दोनों हमेशा हायर शो करेंगे प्लस फोर, जैसे थोड़ा सा नीचे आओगे तो कार्बन सिलिकॉन तो प्लस फोर हो गया, जर्मेनियम और टिन की बात करोगे ये प्लस फोर प्लस टू दोनों शो करते हैं, और लास्ट वाले लेड में भले ही वो दोनों शो करेगा plus four plus two but stable होगा plus two. Similarly nitrogen family में ऊपर में नाइट्रोजन फास्फोरस दोनों प्लस फाइव शो करेंगे, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट शो करेंगे, लेकिन जैसे नीचे आओगे आर्सेनिक और एंटीमनी में तो दोनों ही शो करेगा प्लस फाइव प्लस थ्री, और बिस्मथ में भले दोनों शो करता है plus five plus three but stable कौन सा होता है, ओनली प्लस थ्री। अभी क्या हो रहा है, तो हाई ऊपर वाले हायर ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहा है, जैसे ही नीचे आए दोनों ही ऑक्सीडेशन स्टेट शो हो रहे हैं, और सबसे नीचे आ गए केवल लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल हो रहा है। ये क्यों हो रहा है, आइए इसको समझते हैं। अब इसको बोला जाता है इनर्ट पेयर इफेक्ट। क्या है इनर्ट पेयर इफेक्ट, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखेंगे। एनसीईआरटी कहता है कि इन ग्रुप तेरह चौदह पंद्रह, मैंने देखो सोलह सत्रह अठारह की बात नहीं की, उसमें इनर्ट पेयर इफेक्ट नहीं लगेगा। इन ग्रुप थर्टीन फोर्टीन एंड फिफ्टीन है ना, केवल बोरोन कार्बन और नाइट्रोजन में ही लगेगा। In group thirteen fourteen fifteen as we go down the group, जैसे जैसे नीचे जाते हैं the stability of lower oxidation state increases. As we go down the group the stability of lower oxidation state increases. क्यों? इनर्ट पेयर इफेक्ट समझाऊंगा अभी। तो अभी आपको समझ आया ना कि जैसे जैसे मैं नीचे जा रहा था लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ रही थी। अब बोरोन फैमिली में देखो carbon plus three, sorry boron plus three, aluminium plus three, gallium दोनों एग्जिस्ट करता है बट प्लस थ्री स्टेबल है।
ठीक है, इंडियम दोनों एग्जिस्ट करता है बट प्लस थ्री स्टेबल है। इन दैट केस थैलियम दोनों एग्जिस्ट करता है बट प्लस वन स्टेबल है because of the inert pair effect. उसी तरह कार्बन फैमिली में दोनों प्लस फोर स्टेबल है, प्लस फोर ही एग्जिस्ट करता है। जैसे जैसे नीचे जाओगे आर्सेनिक और एंटीमनी में दोनों एग्जिस्ट करते हैं plus four plus two, but plus four ही स्टेबल है। In case of lead heaviest element, सबसे नीचे वाला एलिमेंट में इनर्ट पेयर इफेक्ट लगता है कि प्लस फोर के जगह प्लस टू स्टेबल हो जाता है। अब नाइट्रोजन फैमिली पे आ जाते हैं। नाइट्रोजन फास्फोरस हायर वाले, टॉप वाले हायर ऑक्सीडेशन स्टेट ही बनाते हैं। जैसे जैसे नीचे जाओगे आर्सेनिक और एंटीमनी में, ठीक है, तो आपके पास दोनों ही बनाते हैं बट प्लस फाइव स्टेबल होता है। लेकिन लास्ट बिस्मथ के केस में तो खट से आपके लोअर ही स्टेबल होगा, इनर्ट पेयर इफेक्ट कहते हैं, प्लस थ्री ही स्टेबल होगा। अब इतनी बार हमने इनर्ट पेयर इफेक्ट जान लिया, आप समझिए what is inert pair effect. Inert pair effect कहता है कि इनर्ट पेयर इफेक्ट एक ऐसा इफेक्ट <clears throat> जिसमें पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इनर्ट हो जाता है। <clears throat> इसमें समझेंगे कि एक ऐसा इफेक्ट जिसमें पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इनर्ट हो जाता है, मतलब NS2 जो s ऑर्बिटल होता है उसमें पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है कि जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं NS2 वाला इनर्ट होता जा रहा है, इसीलिए NS2 अब इनर्ट हो जाएगा, NS2 रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, तो केवल कौन बचा, NP। तो देखो बोरोन फैमिली में NP में वन है इसलिए प्लस वन स्टेबल है, कार्बन फैमिली में NP में टू है तो इसलिए प्लस टू स्टेबल है, और नाइट्रोजन फैमिली में NP में थ्री है तो प्लस थ्री स्टेबल है। एकदम सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं बच्चों कि what is inert pair effect. NCERT वाला कहता है कि as we go down the group, जैसे जैसे हम नीचे जा रहे हैं NS2 इलेक्ट्रॉन बिकम्स इनर्ट। जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे जो NS2 के इलेक्ट्रॉन है वो इनर्ट हो जाते हैं, ठीक, वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। तो only NP electron participate in bonding, केवल NP वाले इलेक्ट्रॉन ही बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेंगे। And this is known as inert pair effect. And due to this as we go down the group only lower oxidation state is stable. समझ चुके हैं? चलिए अब आ जाते हैं पी ब्लॉक में। नेक्स्ट एनसीईआरटी का जो लाइन है वो कहता है कि पी ब्लॉक में तीनों हैं, मेटल, नॉन मेटल, मेटलॉइड। अब अभी तो बताया सात मेटल, सात metalloid, remaining all are non metals. चमक चुका है। अब आते हैं, कहता है एनसीईआरटी कि जो मेटल है वो बिग साइज होता है। ऑब्वियसली मेटल का क्या टेंडेंसी है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करना, और नॉन मेटल की क्या टेंडेंसी है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करना। अब डोनेट कौन करेगा, जिसका दिल बड़ा होता है, जो बड़ा आदमी होगा वही तो डोनेट कर पाएगा। तो सिमिलरली इलेक्ट्रॉन कौन डोनेट करेगा, जिसका बिग साइज है।
और नॉन मेटल का मतलब इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना। कौन एक्सेप्ट करेगा? जिसका स्मॉल साइज है। देखो जो छोटे दिल के होते हैं वो हमेशा लेने की कोशिश करते हैं। सिमिलरली नॉन मेटल में भी जो छोटे दिल वाले हैं वो इलेक्ट्रॉन को लेने की कोशिश करेंगे। तो मेटल हो गया डोनर, डोनर हो गया बिग साइज, और नॉन मेटल हो गया एक्सेप्टर, एक्सेप्टर हो गया स्मॉल साइज। अब जो डोनर है वो क्या आपका बेसिक होता है? बिल्कुल। और जो एक्सेप्टर है क्या वो एसिडिक होता है? तो कहीं ना कहीं मेटल बेसिक है और नॉन मेटल एसिडिक है। अभी तक हमने क्या सीखा? मेटल बिग साइज है, नॉन मेटल स्मॉल साइज है। मेटल डोनेट करता है, नॉन मेटल एक्सेप्ट करता है। मेटल बेसिक है, नॉन मेटल एसिडिक है। अब देखो मेटल डोनेट करता है तो क्या मेटल केटायन बनाएगा? बिल्कुल। नॉन मेटल एक्सेप्ट करता है तो क्या नॉन मेटल एनायन बनाएगा? बिल्कुल। अगर मेटल केटायन बनाएगा, नॉन मेटल एनायन बनाएगा, इन दोनों के बीच का कौन सा बॉन्ड होता है? Ionic bond. आयन के बीच का बॉन्ड आयनिक बॉन्ड, केटायन और एनायन के बीच का बॉन्ड आयनिक बॉन्ड। मजेदार हो गया। चलिए नेक्स्ट स्टेटमेंट कहता है कि डाउन द ग्रुप जाने पे मेटालिक कैरेक्टर बढ़ रहा है, नॉन मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज हो रहा है। यार अभी अभी तो समझाया कि मेटल कौन है? बिग साइज, तो नीचे जाने पे बिग साइज है तो मेटालिक कैरेक्टर बढ़ेगा, और नीचे जाने पे नॉन मेटालिक कम हो जाएगा क्योंकि साइज बड़ा हो रहा है, नॉन मेटालिक इनवर्सली है। अच्छी बात है। अब कह रहा है कि sir down the group metallic और नॉन मेटालिक होगा। हाईली रिएक्टिव मेटल जो होते हैं वो ऑब्वियसली जल्दी से केटायन बनाएगा, और हाईली रिएक्टिव नॉन मेटल फटाक से एनायन बनाएगा। तो जो जितना अच्छा केटायन जितना अच्छा एनायन बनाएगा फटाक से वो क्या बना लेगा? Ionic bond. तो highly reactive metal and highly reactive non metal form ionic bond. समझ में आ चुका है? नेक्स्ट पढ़ते हैं आगे। कह रहा है कि आयनिक बॉन्ड का तो आपने समझा दिया, कोवलेंट बॉन्ड तो मेटल नॉन मेटल वाला आयनिक बॉन्ड है, तो नॉन मेटल नॉन मेटल वाला कोवलेंट बॉन्ड है। बस इसमें कोई सोच सोचने वाली बात नहीं है। समझ में आ चुका। अब आगे बढ़ते हैं। अभी अभी हमने समझा था कि मेटल डोनर है, बेसिक ऑक्साइड बनाएगा, तो मेटल के जो ऑक्साइड है बच्चे वो बेसिक ऑक्साइड बनेगा, लेकिन नॉन मेटल वाला एसिडिक ऑक्साइड बनाएगा क्योंकि वो एक्सेप्टर है, एसिड बनाता है। अब कह रहा है कि first member of each group differs from different members of the group. जैसे कि अगर मैं बोरोन फैमिली की बात करूं तो बोरोन फैमिली का जो पहला मेंबर है बोरोन, वो बाकी बचे एल्युमिनियम, गैलियम, इंडियम, थैलियम से अलग बिहेवियर शो करेगा, डिफरेंट बिहेवियर शो करेगा। The first member of this group behave differently as compare to other elements. Boron behaves differently as compare to aluminium, gallium, indium, thallium. क्यों?
क्योंकि पहला चीज स्मॉल साइज है। हम कहते हैं ना, जो घर में सबसे छोटा होता है वो डिफरेंट ही रहता है, थोड़ा सा अलग ही बिहेव करता है, थोड़ा अलग नखरे होते हैं उसके। वही हो गया इसमें भी। हर फैमिली में boron family, carbon family, nitrogen, oxygen, halogen, जो सबसे छोटा साइज होगा, जो सबसे छोटा होगा, उसके अलग ही नखरे हैं, उसका अलग ही बिहेवियर है, एनोमेलस बिहेवियर है, डिफरेंट बिहेवियर है। वाई ए स्मॉल साइज, पहला चीज। अब छोटा साइज होने से क्या हुआ सर, अट्रैक्शन ऑन इलेक्ट्रॉन बढ़ गया, तो अट्रैक्शन का मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ गया, तो a small size high electronegativity. अब अट्रैक्शन बढ़ गया तो खट से देखो क्या बढ़ गया, आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ गया, एनर्जी ज्यादा लगाना पड़ेगा वहां से। तो क्या हो गया, पहला a small size high electronegativity high ionization energy. अब देखो जब एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल भी तो है, सेकंड पीरियड है ना, फर्स्ट मेंबर सारे सेकंड पीरियड में, चाहे वो बोरोन हो, कार्बन हो, नाइट्रोजन हो, ऑक्सीजन हो, हैलोजन हो, फ्लोरीन हो, सारे सेकंड एलिमेंट है, first member are all in second period. Second period वाले के पास डी ऑर्बिटल नहीं होता है। तो क्या क्या चीज आया, चार, small size, high electronegativity, high ionization enthalpy and absence of d orbital. अब डी ऑर्बिटल है ही नहीं तो क्या है, केवल एस और पी। तो एस में एक ऑर्बिटल, पी में तीन ऑर्बिटल, तो टोटल चार ऑर्बिटल। तो सेकेंड पीरियड वाले के पास टोटल चार ही तो ऑर्बिटल है, और जितना ऑर्बिटल होता है उतना ही ओवरलैप होगा, उतना ही बॉन्डिंग बनेगा। तो सेकेंड पीरियड वाले के पास टोटल चार ऑर्बिटल है, टोटल चार ओवरलैप होगा, टोटल चार बॉन्ड बनेगा। इसीलिए एनसीईआरटी में लिखा है the maximum covalency of second period element is four, because only four orbitals are available, one s and three p. चलिए नेक्स्ट और कह रहा है, लेकिन अदर मेंबर्स, भाई बाकियों के पास तो डी ऑर्बिटल है ना, थर्ड पीरियड के बाद सबके पास होता है, third period and others, third period and downwards, they all have d orbitals, तो वो चार से ज्यादा बना सकते हैं। अब एनसीईआरटी में एग्जांपल लिखा है, बोरोन मैक्सिमम BF4 बनाता है, मैक्सिमम BF4 minus बनाएगा, but in case of aluminium it forms AlF6 minus three. Aluminium छह बॉन्ड बना सकता है, AlF6 बना रहा है, AlF6 minus three बना रहा है। तो पहला पेज आपका फिनिश हुआ इसमें, और ये आपको मैं नोट्स दे रहा हूं ताकि आप इससे रिवाइज आप कर लीजिएगा, ये फ्री नोट्स है हमारे। चलिए अब कह रहा है कि सर आपके पास आ, फर्स्ट तो नहीं है, फर्स्ट के पास डी ऑर्बिटल तो नहीं है, तो डी पाई बॉन्ड नहीं बना सकता, लेकिन इस ये पी पाई पी पाई तो बना ही सकता है। भाई पाई बॉन्ड जब बनता है ना तो दो ऑर्बिटल से बनता है, पी पाई ऑर्बिटल से और डी पाई ऑर्बिटल से। अब कह रहा है सेकंड पीरियड यानी कि जो फर्स्ट मेंबर्स हैं उसके पास डी ऑर्बिटल तो है ही नहीं, सेकंड पीरियड वाले के पास डी ऑर्बिटल होता ही नहीं। अब सेकंड पीरियड वाले के पास डी ऑर्बिटल नहीं है, इस वजह से वो डी पाई पी पाई नहीं बना पाएगा, डी पाई डी पाई नहीं बना पाएगा, only it forms p pi p pi multiple bond.
आपने सुना है ना carbon double bond carbon ethene में, carbon triple bond carbon ethyne में, तो पाई बॉन्ड तो बन रहा है, लेकिन चूंकि डी नहीं है इसलिए only P pi P pi bond is formed. आपने ये भी सुना है ना साइनाइड में सी ट्रिपल बॉन्ड एन, आपने सी ट्रिपल बॉन्ड ओ भी सुना होगा कार्बोनिल, आपने सी डबल बॉन्ड एन भी सुना होगा, हाइड्रोक्साइम पढ़ाते हैं हम आगे अमाइड में, आपने सी डबल बॉन्ड ओ भी पढ़ा होगा, अगेन इट इज कार्बोनिल, या ऑक्सो ग्रुप, या आप एल्डिहाइड कीटोन में सी डबल बॉन्ड ओ ही पढ़ते हो आप। तो समझ आया? यहां पे आ गया आपके पास कि सी डबल बॉन्ड सी हो, सी ट्रिपल बॉन्ड सी हो, एन ट्रिपल बॉन्ड एन है, सी डबल बॉन्ड ओ है, सी डबल बॉन्ड एन है, एन डबल बॉन्ड ओ है, सी ट्रिपल बॉन्ड एन है, कोई भी सेकंड पीरियड वाले अगर पाई बॉन्ड बना रहे हैं तो हमेशा पी पाई पी पाई बनेगा, क्योंकि सेकंड पीरियड वाले के पास डी था ही नहीं। बढ़िया। फिर एनसीईआरटी कहता है कि हेवियर एलिमेंट तो भाई उसके पास तो डी है, हेवियर मतलब थर्ड पीरियड एंड उसके नीचे वाले, उनके पास तो डी है, इसका मतलब वो डी पाई पी पाई बनाता है और डी पाई डी पाई भी बनाता है, तो उसके पास तो छूट है, तो वो पी पाई पी पाई क्यों बनाएगा, वो तो डी पाई पी पाई और डी पाई डी पाई की तरफ जाएगा। बड़ी बात है। अब एक जो लास्ट में वो लाइंस लिखा है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा गौर से सुनना है। पता क्या कह रहा है वो? वो कह रहा है कि एक ही ग्रुप में अगर सेम ऑक्सीडेशन नंबर है, फिर से बता रहा हूं, NO3 माइनस में नाइट्रोजन प्लस फाइव है और PO4 माइनस थ्री में फास्फोरस भी प्लस फाइव है, एक ही ग्रुप के एलिमेंट है बट प्लस फाइव में है। In a same group if the oxidation number is same then lower element forms less bond and higher element forms more bond. फिर से इस पर थोड़ा गौर करना है। In a group for same oxidation number lighter element form less bond मतलब low coordination number, and heavier element form more bond मतलब कि हाई कोऑर्डिनेशन नंबर। देखिए आप नोट्स में लिखा हुआ है एग्जैक्टली एज इट इज। तो अगर मैं प्लस फाइव लेता हूं, सेम ऑक्सीडेशन नंबर लेता हूं, in plus five oxidation number in case of nitrogen and phosphorus, nitrogen forms less bond, lighter element less bond, but heavier element phosphorus form more bond. अब NO3 का स्ट्रक्चर देखो, आप देखो यहाँ पे ये वाला पेज में आपको दिखेगा, यहाँ पे NO3 माइनस, तो नाइट्रोजन के कोऑर्डिनेशन नंबर तीन है क्योंकि तीन ही तो सिग्मा बॉन्ड बना है वहां पे, और फास्फोरस के कोऑर्डिनेशन नंबर चार है क्योंकि चार कोऑर्डिनेशन नंबर बन चुका है। मजा आ गया। तो in same group if the oxidation number is also same then lighter element forms less number and heavier element forms more number. Amazing. अब आते हैं आपके पास ग्रुप थर्टीन यानी कि बोरोन फैमिली पे। तो इसमें ना पहला पैराग्राफ को अगले दो मिनट में कवर कर देते हैं। देखो कह रहे हैं कि बोरोन फैमिली में कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, boron, aluminium, gallium, indium, thallium.
बहुत अच्छा। बोरोन टिपिकल नॉन मेटल है और बाद बाकी सारे मेटल है। पहली बात उसने कही कि boron is a typical non metal and rest all are metals, aluminium, gallium, indium, thallium all are metals. एक थोड़ा सा नीचे दिया है उसको पहले ही बता देता हूं। बोरोन जो है उसके दो आइसोटोप है, बोरोन 10 और बोरोन 11। अब जो दो आइसोटोप है बोरोन 10 बोरोन 11, बोरोन 10 ज्यादा नहीं कम मिलता है, बोरोन 10 19% बहुत रेयरली मिलेगा आपको नेचर में, बट अगर आप बोरोन 11 ढूंढोगे वो वाला आइसोटोप ज्यादा मिलता है, मतलब 81% के आसपास मिलता है। तो ये पहले एक मिनट में तो यही कवर हुआ, boron, aluminium, gallium, indium, thallium, boron is a typical non metal, rest all are metal and इसके दो आइसोटोप है 10 और 11, 10 वाला कम मिलता है, 11 वाला ज्यादा मिलता है। लेकिन एक और बात जोड़ दूं कि बोरोन और एल्युमिनियम की अकरेंस पढ़ाई गई है, इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला पूछा गया है। बोरोन केवल तीन ही फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है, कौन सा? बोरैक्स और कर्नाइट और बोरैक्स, कर्नाइट और ऑर्थोबोरिक एसिड। तो जो बच्चों बोरैक्स है और वो है Na2B4O7.10 water. जो बोरिक एसिड है यानी कि ऑर्थोबोरिक एसिड है वो है H3BO3 और जो कर्नाइट है वो है Na2B4O7.7 water. और ये बार बार फॉर्मूले ध्यान रखिएगा वरना पूछा जाएगा। एल्युमिनियम की ऑकरेंस भी बता दी उसने, दो फॉर्म। कह रहा है कि aluminium occurs in nature in the form of cryolite and bauxite. उसका मिनरल है वो, बॉक्साइट मिनरल है एल्युमिनियम का Al2O3.2 water, और क्रायोलाइट है आपका Na3AlF6। क्रायोलाइट और बॉक्साइट है। एल्युमिनियम जो है दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, Al2O3.2 water और क्रायोलाइट Na3AlF6। समझ चुके हैं। नेक्स्ट अब आते हैं बच्चों आपके कॉन्फ़िगरेशन में, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, यहां तक। इसमें एक छोटी सी लाइन आपको बाद में काम आएगी, वो ये है, इसी में लिखा है कि एल्युमिनियम भले ही मेटल है, एल्युमिनियम भले ही मेटल है, लेकिन it behaves, it shows some chemical property to boron. भले ही मेटल है बट नॉन मेटल की तरह बिहेवियर शो करता है। इसीलिए अब आगे देखेंगे एल्युमिनियम के ऑक्साइड्स एम्फोटेरिक नेचर के। एल्युमिनियम भले ही मेटल है but but it shows many chemical similarity to, but it shows many chemical similarity to आपके पास बोरोन। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चों इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे। हमने अभी पढ़ के आए हैं कि NH2np1 inert gas NH2np1, जिसका भी कॉन्फ़िगरेशन लिखना है उससे पहले वाला इनर्ट गैस NH2np1। अब N क्या है? Period number, second period N2, third period N3, fourth period N4 and so on. अब बोरोन सेकंड पीरियड है, उससे पहले वाला इनर्ट गैस 2s2 2p1, मतलब हीलियम 2s2 2p1। लेकिन जस्ट नीचे आएंगे एल्युमिनियम के, उससे पहले वाला inert gas neon 3s2 3p1 period 3। अगर मैं गैलियम की बात करूं उससे पहले वाला इनर्ट गैस यानी कि आर्गन थ्री, आपके पास 4s2 4p1। लेकिन भाई फोर्थ पीरियड आ गया ना, चौथे पीरियड आने से क्या हुआ कि डी ऑर्बिटल आने लगे, डी ब्लॉक के एलिमेंट्स एंटर हो गए फोर्थ पीरियड में। स्कैंडियम, कैल्शियम के जस्ट बाद स्कैंडियम से स्टार्ट हो जाता है डी ब्लॉक। तो गैलियम जो है उससे पहले डी ब्लॉक एंटर हो चुका है, तो जब भी डी ब्लॉक आएगा तो डी के इलेक्ट्रॉन भी आएंगे, तो गैलियम के केस में डी के इलेक्ट्रॉन भी डालना पड़ेगा, और जब जब डी आता है एन माइनस वन डी के साथ आता है। एन क्या है फोर, एन माइनस वन क्या हो गया थ्री, तो एन माइनस वन डी मतलब थ्री डी। तो अगर आपको गैलियम का लिखना है तो क्या लिखोगे, उससे पहले वाला inert gas argon, three D ten, four S two, four P one. उसके जस्ट नीचे आओ इंडियम, क्या आ जाएगा, उससे पहले वाला इनर्ट गैस आर्गन, <coughs> फिर आएगा उससे पहले वाला इनर्ट गैस क्रिप्टन, और फिर आएगा आपके पास four D ten, N minus one D कर दिया ना इस बार, एन इक्वल टू फाइव, तो four D ten, five S two, five P one. अब आते हैं थोड़ा थैलियम पे। <coughs> थैलियम में पता है क्या है कि थैलियम है बच्चा सिक्स पीरियड का, ठीक है। अब सिक्स पीरियड का है तो यहां पे डी भी है और एफ भी है। भाई फोर्थ और फिफ्थ पीरियड में केवल डी होता है, सिक्स और सेवन पीरियड में डी भी है एफ भी है, लैंथेनाइड्स एक्टिनाइड्स। तो मतलब यहां एन माइनस वन डी तो आएगा ही आएगा, एन माइनस टू एफ भी आगे रहेगा। पहले वाला इनर्ट गैस जेनॉन और n minus two F, six minus two four F fourteen, N minus one D मतलब फाइव डी टेन और six S two six P one तो चलेगा ही चलेगा। अब यहां पे एनसीईआरटी ने थोड़ा सा कैच पकड़ा, बोला देखो हर कॉन्फ़िगरेशन में N S two N P one है, है ना, चाहे बोरोन से लेकर के थैलियम तक N S two N P one तो है, आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो है, सबका सेम है, but the core electronic configuration is different. कहता है इनर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, उसी को बोला जाता है core electronic configuration is different. What is core electronic configuration? Inner electronic configuration is core electronic configuration, वो डिफरेंट है। कैसे डिफरेंट है? तो अगर मैं पहले बोरोन और एल्युमिनियम की बात करें तो केवल inert gas N S two N P one था, लेकिन अगर मैं गैलियम और इंडियम की बात करूं, inert gas N S two N P one साथ में N minus one D ten भी था। थैलियम की बात करें, inert gas N S two N P one, N minus one D ten था, N minus two F fourteen भी था। इसलिए ये जो डी और एफ ऐड हो रहे हैं, these are different, core is different, therefore properties are different. कह रहा है कि भाई आउटर सेम है तो बड़ा अच्छी बात है, but since the core of these elements are different so the properties are also different. Next point atomic radius पे आ जाते हैं, ठीक है। चलो अब एटॉमिक रेडियस, तो जनरली क्या होता है, नीचे जाने पे साइज बढ़ता है, तो होना क्या चाहिए, बोरोन से बड़ा एल्युमिनियम, एल्युमिनियम से बड़ा गैलियम, गैलियम से बड़ा इंडियम, इंडियम से बड़ा थैलियम। लेकिन ऐसा गलत है, ऐसा होता नहीं है।
है ना, क्या होता है? तो बोरोन के बाद आता है गैलियम, गैलियम के बाद आता है एल्युमिनियम, और ये हो गया गलत। ये ऐसा क्यों एक्सेप्शनल लगता है लोगों को, है नहीं, बताता हूं अभी। तो बोरोन से बड़ा गैलियम, गैलियम से बड़ा एल्युमिनियम, एल्युमिनियम से बड़ा इंडियम, और इंडियम से भी बड़ा थैलियम। बट इंडियम और थैलियम में बहुत ज्यादा डिफरेंस होना चाहिए, बट उतना डिफरेंस होता नहीं है। इंडियम और थैलियम ऑलमोस्ट बराबर हो जाते हैं, इंडियम से थोड़ा बहुत ज्यादा है थैलियम। तो दो जगह चेंज आया, एक तो एल्युमिनियम और गैलियम में एक उल्टा ही हो गया, और दूसरा इंडियम थैलियम में ऑलमोस्ट बराबर साइज हो जाती है, थैलियम थोड़ा सा बड़ा है, जबकि होना चाहिए बहुत बड़ा। एक फिफ्थ पीरियड सिक्स पीरियड है, बहुत ज्यादा साइज बढ़ जाना चाहिए, बट होता नहीं है। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों हो गया? क्योंकि अब देखो जो गैलियम है हमारा, जो हमारा बच्चे गैलियम है वो तो फोर्थ पीरियड का एलिमेंट है। अब फोर्थ पीरियड में डी ब्लॉक आता है, डी ब्लॉक का मतलब डी के इलेक्ट्रॉन आएंगे। अब डी के इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, ध्यान रखो ना, लिखा था ना थ्री डी टेन गैलियम के, तो three D ten D orbital की खट से पुअर शील्डिंग हो गई, डी इलेक्ट्रॉन्स की पुअर शील्डिंग हो जाती है, और जब जब पुअर शील्डिंग होता है तब तब साइज कम हुआ है। Whenever there is a poor shielding there is a decrease in size और साइज कॉन्ट्रैक्शन, छोटा सिकुड़ जाना, छोटा हो जाना, कॉन्ट्रैक्शन। तो देखो गैलियम में डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग हुई, गैलियम का साइज कॉन्ट्रैक्ट होकर सिकुड़ गया, छोटा हो गया, इतना छोटा हो गया कि एल्युमिनियम से भी छोटा हो जाता है। तो बोरोन के बाद गैलियम, गैलियम के बाद एल्युमिनियम आ गया। Why? Because D orbital contraction की वजह से। और डी ऑर्बिटल, डी ब्लॉक वालों को ट्रांजिशन भी तो कहते हैं, ट्रांजिशन मेटल्स, तो इसको हम ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन भी कहते हैं। समझ में आ गई पूरी बात? तो एल्युमिनियम और गैलियम में why gallium is smaller than aluminium? Because of the D block contraction, और we can say transition contraction. अच्छा, इंडियम और थैलियम में ऐसा क्या खास बात था? इंडियम से बहुत बड़ा होना चाहिए थैलियम, बट लगभग बराबर क्यों है? क्योंकि थैलियम में देखो एफ ऑर्बिटल की वेरी पुअर शील्डिंग आ गई है। थैलियम का कॉन्फ़िगरेशन देखो फोर एफ फोर्टीन, तो डी तो है ही है, एफ की और पुअर शील्डिंग लग गई। इसका मतलब जितना साइज बढ़ना चाहिए था ना बढ़ के सिकुड़ गया वो भी, ठीक है। और इंडियम और थैलियम की बराबर हो जाती है ऑलमोस्ट, बट फिर भी थैलियम का थोड़ा बहुत ज्यादा होता है, इसलिए ऐसा ऑर्डर आया। तो दो चीज मैंने यहां पे बताई, एल्युमिनियम गैलियम मतलब थर्ड और फोर्थ पीरियड में क्या था, डी ब्लॉक कॉन्ट्रैक्शन यानी कि ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन। फाइव और सिक्स पीरियड में क्या था, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन या फिर एफ ब्लॉक कॉन्ट्रैक्शन बोल सकते हो। अच्छा, इसके जस्ट बाद आयोनाइजेशन एनर्जी आ गया। कहता है ionization energy आपके पास अगेन चूंकि यहां पे लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन लग रहा है और वो लग रहा है ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन लग रहा है, तो अलग तरह का यहां पे ऑर्डर देखने को मिलता है। और वो ऑर्डर याद करने का तरीका भी है, कैसे याद होगा? तो वो याद ऐसे होगा कि बंद करके ताला गया एल्युमिनियम इंडिया, बंद करके मतलब बोरोन, ताला मतलब थैलियम, गया मतलब गैलियम, गया एल्युमिनियम, फिर एल्युमिनियम आ जाएगा, और इंडिया का मतलब आईएन। तो बोरोन थैलियम जीए बंद करके ताला गया, फिर L A L aluminium and then India is I N. Boron का सबसे ज्यादा, फिर आपके पास आएगा टीएल, फिर आएगा जीए, फिर आएगा एएल और फिर आएगा आईएन, डिक्रीजिंग ऑर्डर में। और इसमें एक और चीज बोला इसने, अच्छा कोई लोगों को मन में सवाल आएगा कि भाई ऐसा क्यों हुआ? अगेन क्योंकि बोरोन फैमिली में कई तरह की कॉन्ट्रैक्शन लग रही है, दो transition contraction, lanthanide contraction, therefore the order is reverse या ऑर्डर इज केओटिक, थोड़ा सा उल्टा सीधा ऑर्डर है। फिर आ जाते हैं कि सर ये तो आयनाइजेशन एनर्जी चमक गया, आपके पास एक और स्टेटमेंट है उसमें कि सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीजेस, मतलब जो पहला इलेक्ट्रॉन निकालने में आई ई वन होगा इससे कई ज्यादा ज्यादा बड़ा होगा आई ई टू, इससे कई ज्यादा बड़ा होगा आई ई थ्री। क्यों ऐसा हुआ? आई ई वन से ज्यादा हुआ आई ई टू, इससे भी ज्यादा हुआ आई ई थ्री, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि एक छोटा सा कहानी सुना देता हूं इस पे। देखो मान लो आप किसी से कर्ज लेने जा रहे हो, तो मैं पहली बार जाऊंगा कि दस लाख रुपए दे दो, वो दे देगा कि चलो यार अच्छे घर का लग रहा है, वापस कर देगा। लेकिन मैं सेम इंसान के पास मैं कुछ दिन बाद फिर जाता हूं, बोलता हूं दस, दस लाख और दे दो, वो कहेगा अरे नहीं यार पहला वाला पहले दो, थोड़ा मशक्कत करना पड़ेगा आपको। आप कुछ दिन बाद फिर कहेंगे फिर से दस लाख दे दो, तो वो बहुत ज्यादा रिजिड हो जाएगा कि नहीं दूंगा, आपको बहुत मशक्कत करनी पड़ेगी। तो जब पहला इलेक्ट्रॉन निकालने जाते हो तो आसानी से निकल जाता है, दूसरा इलेक्ट्रॉन और एनर्जी लगानी पड़ती है तो I E two is greater than I E one, तीसरा इलेक्ट्रॉन के लिए और मशक्कत करनी पड़ी और एन, तो successive ionization energy increases, I E three सबसे ज्यादा, then I to और सबसे कम आई वन। वाओ। फिर हो गए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? Electronegativity is nothing but a attraction of shared pair of electron. Basically electronegativity क्या है? अट्रैक्शन है। तो छोटा साइज ज्यादा अट्रैक्शन, क्योंकि न्यूक्लियस पास में है। तो ध्यान दीजिए, बोरोन का सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्योंकि सबसे छोटा साइज है। बोरोन से नीचे हुआ एल्युमिनियम, लेकिन फिर मैं बता दूं कि गैलियम पर बात आते आते बदल जाती है, क्यों? लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन। तो बोरोन फैमिली में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंपॉर्टेंट है। It first decreases from boron to aluminium and then marginally increases, then marginally बढ़ जाता है, गैलियम का बढ़ गया, वापस और बढ़ गया इंडियम का, वापस और बढ़ गया थैलियम का।
क्लियर हुआ? तो फर्स्ट इट डिक्रीजेस, तो बोरोन से एल्युमिनियम कम हुआ, लेकिन वापस से बढ़ गया वो गैलियम, इंडियम और थैलियम का। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी आपका क्लियर हो गया। इसके जस्ट बाद बेटा फिजिकल प्रॉपर्टी आ जाती है, और आपको बताया है ना कि boron is a typical non metal, साथ में ये black coloured solid and extremely hard होता है। मतलब कुछ ना कुछ सिमिलैरिटी समझने के लिए आप समझ सकते हो कि boron is somewhat like diamond, ये हीरे की तरह है, मतलब बस समझने के लिए है और कुछ नहीं। तो जैसे डायमंड की प्रॉपर्टी है वैसे ही बोरोन भी करता है। तो बोरोन, बस एक अंतर है कि बोरोन काला कलर का सॉलिड है, it is a dark solid, लेकिन it is extremely high, extremely hard. अच्छा, हार्ड क्यों है? क्योंकि जो बोरोन है ना उसका स्ट्रॉन्ग क्रिस्टलाइन लैटिस होता है। बोरोन बहुत ही tightly packed strong crystalline lattice है, इसको तोड़ना मुश्किल है, इसीलिए एक्सट्रीमली हार्ड है, और इसीलिए बेटा वो हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है इसका। बोरोन का सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट होता है अपने ग्रुप में। डेस्पाइट ये बात अलग है कि बोरोन नॉन मेटल है, मेटल का जनरली हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, बट ये नॉन मेटल होते हुए भी सबसे हाई मेल्टिंग पॉइंट रखता है अपने ग्रुप में। क्यों? Because of the strong crystalline lattice. Because of the strong crystalline lattice, it is extremely hard, it is difficult to break and high melting point. और ध्यान रखिए ब्लैक कलर होता है, काला कलर का black boron, B for black, B for boron, black boron. चलिए आपके पास ये हो गया। जो रेस्ट मेंबर्स हैं जैसे कि aluminium, gallium, indium, thallium, the rest members are, rest members क्या होते हैं? The rest members are soft metals. जो बाकी के हैं रेस्ट मेंबर्स वो सॉफ्ट मेटल्स होते हैं। अच्छा, सॉफ्ट हैं मेटल्स तो क्या होंगे कि ठीक है यार सॉफ्ट मेटल्स हैं तो इसको हम लो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बोल देते हैं। तो सॉफ्ट मेटल्स है तो लो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट हो गए। चलिए इसके बाद एनसीईआरटी क्या कहता है, इसी में कहता है कि मेटल्स की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी हाई है, होनी भी चाहिए भाई, मेटल की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी हाई होनी भी चाहिए, क्योंकि मेटल के पास फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, मेटल इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, लूज करता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, और जहां जहां फ्री इलेक्ट्रॉन्स होगा कंडक्टर कंडक्शन होगा, conductor of electricity and heat. इसके जस्ट बाद आप देखोगे तो गैलियम के बारे में एनसीईआरटी कह रहा है, कह रहा है कि गैलियम वैसे तो ये सॉफ्ट मेटल है बट इसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट वेरी लो हो जाता है। गैलियम एक स्पेशल काइंड ऑफ मेटल है जो 30 डिग्री सेल्सियस पर मेल्ट कर जाता है। एनसीईआरटी में लिखा है 303 केल्विन, जब इसको डिग्री में कन्वर्ट करोगे तो 30 डिग्री सेल्सियस होता है। तो अच्छा, गर्मियों का टेम्परेचर तो 40-45 हो ही जाता ना हमारे यहां, गर्मियों में जून जुलाई के महीनों में तो 40 डिग्री 45 डिग्री टेम्परेचर होता है। अब ये मेल्ट कर जाता है 30 डिग्री पे, मेल्टिंग पॉइंट इसका 30 डिग्री सेल्सियस है। तो गैलियम मेटल 30 डिग्री सेल्सियस पर ही मेल्ट करता है, it has very low melting point.
Therefore gallium metal exist as liquid in summer. वो गर्मियों में तो लिक्विड की तरह मिलता है, क्योंकि भाई गर्मियों का टेम्परेचर 40 डिग्री और ये 30 डिग्री पे मेल्ट हो जाता है, लिक्विड हो जाता है। तो gallium exist as liquid in summer because of the very low melting point, because and the melting point is 30 degree Celsius. Amazing. इसके बाद डेंसिटी की बात की है, तो यार डेंसिटी बड़ा सिंपल है, density is equal to mass upon volume, है ना। डेंसिटी क्या है? मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास बढ़ेगा डेंसिटी बढ़ेगा, तो जैसे जैसे नीचे जाओगे मास बढ़ेगा, वैसे वैसे डेंसिटी बढ़ेगा। तो बोरोन से ज्यादा एल्युमिनियम, एल्युमिनियम से ज्यादा गैलियम, गैलियम से ज्यादा इंडियम, इंडियम से ज्यादा थैलियम। अब मैं बात करता हूं मेल्टिंग पॉइंट की और बॉइलिंग पॉइंट की। तो बोरोन का मेल्टिंग पॉइंट एक शॉर्ट ट्रिक है, बैटिंग याद करना है। बैटिंग क्या है? B A T I N G, double T नहीं, B A T I N G. कैसे याद रखोगे? बी फॉर बोरोन सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट, बैटिंग में बी आ गया, फिर ए आएगा, ए फॉर एल्युमिनियम सेकंड ज्यादा melting point, second highest melting point है इसका। फिर टी आएगा, मतलब बोरोन और एल्युमिनियम के बाद थैलियम का हाई मेल्टिंग पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। फिर I N, batting में B A T I N, तो I N का मतलब हो गया इंडियम, उसके बाद जो नंबर आएगा वो इंडियम का मेल्टिंग पॉइंट का नंबर आएगा, और सबसे कम होता है ऑब्वियसली गैलियम का बैटिंग में। तो मेल्टिंग पॉइंट में सबसे कम गैलियम का, सबसे ज्यादा बोरोन का, और कैसे ये ऑर्डर है तो बैटिंग हो जाएगा, बोरोन फिर एल्युमिनियम फिर थैलियम फिर आपके पास इंडियम और गैलियम। नेक्स्ट जो आपके पास आ रहा है वो इंपॉर्टेंट अगेन हो गया बॉइलिंग पॉइंट। तो बॉइलिंग पॉइंट बड़ा सिंपल है भाई, बोरोन का सबसे ज्यादा एक्सट्रीमली हार्ड है ना, बोरोन का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा एक्सट्रीमली हार्ड, लेकिन जैसे जैसे नीचे जाओगे सॉफ्टनेस, सॉफ्ट मेटल होते जा रहे हैं, तो वैसे वैसे बेटा बॉइलिंग पॉइंट कम होती जा रही है। तो down the group boiling point decreases, but melting point का उल्टा उल्टा सीधा ऑर्डर है बैटिंग। अगर मैं बात करता हूं किसकी बात, आ, हो गया मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट की, अब बात करना पड़ेगा केमिकल प्रॉपर्टी का, हाँ या ना। अब केमिकल प्रॉपर्टी का बात करना पड़ेगा, तो केमिकल प्रॉपर्टी में क्या है आपके पास, ऑक्सीडेशन स्टेट, है ना। सबसे पहले हम बात करेंगे ऑक्सीडेशन स्टेट और फिर हम ट्रेंड्स की बात करेंगे। आइए, तो यार बोरोन फैमिली जो है उसका सबसे पहले मैं ऑक्सीडेशन स्टेट आपको बताता हूं, सुनिएगा गौर से और विजुअलाइज करिए, जो मैं बोल रहा हूं ना उसको विजुअलाइज करिए। जब तक आप दिमाग में सोचेंगे नहीं ना अपनी बातों को, तब तक वो याद नहीं होगा। पढ़ाने के लिए हजारों टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं, एक हजारों कोचिंग्स आपको मिल रही हैं, सैकड़ों आपको मटेरियल्स मिल रहे होंगे, लेकिन सिलेक्शन फिर भी हजारों लाखों से क्या क्यों नहीं हो रहा? फिर से मैं बताऊं, 600 से ऊपर नंबर लाने वाले बड़े लोग कम हैं।
क्योंकि अगेन मैं बोल दूं, क्योंकि वो बहुत अच्छे से पढ़ाई इसलिए नहीं कर रहे हैं, याद नहीं होता उनको, उनको नहीं पता कि एनटीए को मेमोरी भी चाहिए और एनटीए को आईक्यू भी चाहिए। कुछ लोग बहुत अच्छा न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं और कुछ लोग बहुत अच्छा याद ही कर पाते हैं। तो दोनों जब होगा तब होगा। और याद करने वाली चीजें तो बेटा ब्रेन में सेट होनी चाहिए, प्रिंट फॉर्म में एकदम, मतलब बोरोन जैसे मैं बस मुझे टॉपिक बताओ मैं पूरा बोल दूं, वैसा आपको होना चाहिए, तब आप 180 में 180 कैसे नहीं लाओगे ये बताओ, ठीक है ना। तो इसलिए लीक से हटके पढ़िए, रैट रेस से अलग हटके पढ़िए, बाकी समझदार हैं आप। अब चलिए केमिकल प्रॉपर्टीज की हम बात कर रहे थे, तो केमिकल प्रॉपर्टीज में सबसे पहले बच्चे हम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करेंगे, है ना। केमिकल प्रॉपर्टी में सबसे पहले ऑक्सीडेशन स्टेट की बात कर लेते हैं। अभी अभी पढ़ के आए थे कि भाई साहब ये प्लस थ्री प्लस वन दोनों ऑक्सीडेशन स्टेट शो करेगा, लेकिन ऊपर वाले दोनों प्लस थ्री में एग्जिस्ट करेंगे, नीचे जैसे ही आएंगे गैलियम और इंडियम में प्लस थ्री प्लस वन दोनों शो करेगा, थैलियम भी plus three plus one show करेगा, but due to inert pair effect thallium plus one में स्टेबल है। अब यहां पे एनसीईआरटी ने एक पॉइंट डाला कि बोरोन प्लस थ्री में एग्जिस्ट नहीं करता है, और काफी सारे लोग यहां कंफ्यूज होते हैं कि यार बीसीएल थ्री क्या है, बीएफ थ्री क्या था, फिर बोरोन प्लस थ्री में तो है तो सही, भाई बी टू ओ थ्री क्या है, बोरोन प्लस थ्री में, लेकिन तो फिर एनसीईआरटी गलत है या क्या है? सब सही है, मतलब बस उसका अगर सही से निकाले तो सही है। एनसीईआरटी कह रहा है कि बोरोन अकेला प्लस थ्री में एग्जिस्ट नहीं करता है, बोरोन कंपाउंड्स में प्लस थ्री में एग्जिस्ट कर जाएगा, बट आप कभी नहीं बोरोन प्लस थ्री नहीं, आपको एल्यूमिनियम प्लस थ्री मिल जाएगा, but boron plus three individually isolated form में नहीं मिलेगा। आपको गैलियम प्लस थ्री मिल जाएगा, इंडियम प्लस थ्री मिल जाएगा, थैलियम प्लस वन मिल जाएगा, बट बोरोन प्लस थ्री नहीं बन पाता। हाँ, कंपाउंड्स में बोरोन प्लस थ्री में बीसीएल थ्री जब बन रहा है तो वहां मिल जाएगा, बीएफ थ्री में बन जाएगा, बीबीआर थ्री में बन जाएगा, and so on. But boron individually boron plus three बनाना, जैसे एमजी प्लस टू मिल सकता है, सीए प्लस टू मिलता है, I minus one, F minus one, Cl minus one मिलता है, बट बोरोन प्लस थ्री नहीं मिलेगा। क्यों? इसका रीजन पूछा लोगों ने, तो बोला कि बोरोन प्लस थ्री बनाने के लिए I E one, I E two, I E three लगानी पड़ेगी। आई ई वन लगाओगे तो boron plus one, I E two लगाओगे तो दूसरा इलेक्ट्रॉन निकाल के boron plus two, I three निकाल के बोरोन प्लस थ्री बनेगा। अब देखो I E one, I E two, I E three जब आप जोड़ते हो ना, the sum of I one, I two, I three is very high in case of boron. भाई बोरोन के केस में I E one plus I E two plus I three बहुत हाई है। अब जब बहुत हाई है तो क्या होता है, नहीं बन पाता, उतना एनर्जी अवेलेबल ही नहीं होता, तो बोरोन प्लस थ्री नहीं बन पाता। बट एल्यूमिनियम का I one, I two, I three का जो सम है it is low and therefore aluminium forms plus three. Gallium में भी it is low, therefore it is Ga plus three.
समझ में आया? चलते हैं। अब पूछता है कि stability of plus one oxidation state नीचे जाने पे बढ़ेगा कि कम होगा, और stability of plus three oxidation state नीचे जाने पे बढ़ेगा कि कम होगा। अब देखो बड़ा सिंपल है यार कि stability of lower oxidation state नीचे जाने पे बढ़ता है। तो अगर मैं aluminium plus one, gallium plus one, indium plus one, thallium plus one की बात करूं तो इंक्रीज होगा स्टेबिलिटी नीचे जाने पे। लेकिन, लेकिन अगर मैं बात करता हूं किसकी, प्लस थ्री की, aluminium plus three, gallium plus three, indium plus three, thallium plus three, तो क्या होगा, नीचे जाने पे कम होगा, क्योंकि stability of lower oxidation state की स्टेबिलिटी बढ़ती है, stability of higher oxidation state की कम हो जाएगी। मजा आ गया। अब बढ़ जाते हैं आपके पास trends in chemical reactivity. Trends in chemical reactivity भी बड़ा सिंपल है। Trends in chemical reactivity is very simple. कह रहा है कि अगर बोरोन ट्राइवैलेंट स्टेट में है, मैं कहने का मतलब बोरोन अगर तीन बॉन्ड बना रहा है तो इसका मतलब उसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। क्यों? क्योंकि सर तीन बॉन्ड बना रहा है ना, तो छह ही तो इलेक्ट्रॉन उसके पास हुए, और छह इलेक्ट्रॉन हुए तो ऑक्टेट के लिए तो आठ चाहिए, तो ऑक्टेट इसका इनकम्प्लीट है। Whenever boron is in trivalent state the octet is incomplete. In trivalent state the there are six electron, उसके पास छह इलेक्ट्रॉन है, छह इलेक्ट्रॉन है तो ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। ठीक है, तो ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए क्या करता है, दो इलेक्ट्रॉन कहीं ना कहीं से लेता है। तो whenever boron is in a trivalent state, उसके पास छह इलेक्ट्रॉन है सेंट्रल एटम के पास, इसलिए ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, अनस्टेबल होता है। दूसरा कह रहा अब ये छह इलेक्ट्रॉन है इसके पास, so it accepts lone pair. क्यों? क्योंकि लोन पेयर में दो और इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, छह प्लस दो आठ हो जाएगा। So it accepts lone pair to form, to complete its octet to become stable. तीसरा पॉइंट आपके पास आ जाता है कि tendency to behave as Lewis acid, है ना। अब देखो ये लुईस एसिड की तरह बिहेव कर रहा है क्योंकि ये एक्सेप्ट कर रहा है lone pair, but BX3 भी लोन पेयर की तरह, BX3 भी एसिड है, AlX3 भी एसिड है, GaX3 भी एसिड है, INX3 भी एसिड है, सिमिलरली TlX3 भी एसिड है, क्योंकि सारे ट्राइवेलेंट स्टेट में छह ही इलेक्ट्रॉन है और सबके पास दो दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो सारे दो एक्सेप्ट करना चाहते हैं, मतलब सारे वो हैं लुईस एसिड। बट पूछ रहा है कि BX3, AlX3, GX3, INX3 और TlX3 में किसकी एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा है। अब एसिड में क्या करना है, एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट कब करेगा? जब अट्रैक्ट करेगा। अट्रैक्शन कब होता है? जब पास में होते हैं। पास में होने का मतलब साइज छोटा है, तो जिसका साइज छोटा है वो अट्रैक्ट करेगा, वही लोन पेयर एक्सेप्ट करेगा, मतलब BX3 ज्यादा एसिडिक है और नीचे जाने पे एसिडिक कैरेक्टर बढ़ रहा है। वही एनसीईआरटी ने लिखा है कि tendency to behave as Lewis acid decreases down the group. BX3 का एसिडिक कैरेक्टर सबसे ज्यादा है, then AlX3, then GX3 and then INX3 and then TlX3। क्या अमेजिंग है।
अब कह रहा है कि जैसे मान लीजिए मैं BCl3 की बात कर लूं, भाई ट्राइवेलेंट स्टेट है, छह ही इलेक्ट्रॉन है, ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, तो अगर मैं BCl3 octet incomplete का अमोनिया से रिएक्शन कर देता हूं तो अमोनिया में नाइट्रोजन पे लोन पेयर है, खट से बोरोन पे अटैक करके ऑक्टेट कंप्लीट करा लेगा। तो BCl3 पहले तीन बॉन्ड बनाया था, अमोनिया ने लोन पेयर देके कोऑर्डिनेट बना लिया, तो क्या बन गया, चार बॉन्ड। अब चार बॉन्ड बन गया, इसका मतलब sp3 था पहले BCl3 तीन सिग्मा बॉन्ड से, अब चार सिग्मा बॉन्ड बन गया sp, sp2 से sp3 बन गया। पहले तीन सिग्मा बॉन्ड sp2, sp2 था, अब BCl3 ने अमोनिया से लोन पेयर लेके खट से क्या बना दिया, BCl3 dot ammonia. इसका मतलब अमोनिया ने लोन पेयर दे दिया BCl3 को और स्टेबल हो गया BCl3 dot ammonia. और BCl3 dot ammonia क्या है, एडक्ट बोलते हैं उसको, एडिशन प्रोडक्ट एडक्ट बोलते हैं, है ना। जब भी डॉट से कोई चीज लिखी हो तो उसको BCl3 dot, dot ammonia, उसको एडक्ट बोलते हैं। चलिए अमेजिंग समझ में आ गया। तो क्या हो गया, BF3 dot NH3 में अमोनिया ने लोन पेयर डोनेट किया BF3 को, तो BF3 dot ammonia भी वहां भी बन जाएगा। क्यों, क्यों ऐसा हो रहा है रिएक्शन? क्योंकि ट्राई हैलाइड्स, टेट्रावैलेंट स्टेट में, सॉरी ट्राईवैलेंट स्टेट में वो ऑक्टेट इनकम्प्लीट है और ऑक्टेट कंप्लीशन के लिए वो लोन पेयर लेता है। एक और चीज उसमें लिखा गया है नेक्स्ट कि AlCl3 adduct नहीं बनाएगा। अगेन क्यों नहीं बनाएगा? बड़ा सिंपल लॉजिक, फिर से सोचेंगे तो समझ आएगा। देखो BCl3 ने बना लिया, AlCl3 adduct क्यों नहीं बना रहा? यार एडक्ट बनाने के लिए लोन पेयर को लाना है, एडक्ट बनाने के लिए लोन पेयर को एक्सेप्ट कराना है। अब वो तभी होगा ना जब अट्रैक्ट हो। तो यार बोरोन छोटा साइज होगा तभी तो अट्रैक्ट होगा। जैसे ही एल्यूमिनियम पे गया, एल्यूमिनियम का साइज बड़ा हो गया, एल्यूमिनियम का साइज बड़ा हो गया तो लोन पेयर एक्सेप्ट नहीं हो रहा। भाई एल्यूमिनियम का साइज बड़ा हो गया तो लोन पेयर एक्सेप्ट नहीं हो रहा, इसलिए वो एडक्ट नहीं बना रहा। तो अब ये दूसरे तरीके से अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करता है। तो AlCl3 do not form adduct but it forms dimer. भाई एक और AlCl3 को पास में लाता है, बोलता है चलो साथ मिल लेते हैं, स्टेबल हो जाएंगे। तो AlCl3 दूसरे AlCl3 के साथ मिलके Al2Cl6 बनाता है और दिस इज अ डाइमर। अब जब Al2Cl6 बन रहा है तो ध्यान दें ये एक बनाना बॉन्ड है। देखिए आपको स्ट्रक्चर दिख रहा होगा यहाँ पे इस पेज में, यहाँ पे सबसे लास्ट में Al2Cl6 में डाइमर बन रहा है, बनाना बॉन्ड बन रहा है। जब भी सराउंडिंग एटम के पास लोन पेयर होता है बनाना बॉन्ड में, that means it is a three centre four electron bond. यहां पे AlCl3 में क्लोरीन के पास लोन पेयर है, सराउंडिंग एटम के पास लोन पेयर है, बनाना बॉन्ड है और थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन, इसको आंख बंद करके बोल सकते हैं। अगर सराउंडिंग एटम के पास लोन पेयर नहीं हुआ उस केस में हम इसको थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बोलेंगे। चलो यहां तक समझ में आया। अब आगे बढ़ जाते हैं, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है उसको बच्चे छोड़ देते हैं। देखो उसमें लिखा गया है जो ब्रिज बॉन्ड है वो ज्यादा बॉन्ड लेंथ है और जो साइड वाला टर्मिनल बॉन्ड लेंथ है वो छोटा है। तो bridge bond length is bigger and terminal bond length is smaller.
Bridge bond length is bigger and terminal bond length is smaller. एकदम क्लियर हो गया। चलिए, तो ब्रिज बॉन्ड लेंथ बड़ा हो गया, टर्मिनल बॉन्ड लेंथ छोटा हो गया। उसके बाद आ जाएंगे BBA, बॉन्ड एंगल की हम बात करते हैं। तो सबसे बाहर वाला जो बॉन्ड एंगल है वो सबसे बड़ा है, देन फिर ब्रिज वाला, ठीक है, सेकंड नंबर पे जो बॉन्ड एंगल है वो ब्रिज वाला है, और फिर थर्ड नंबर पे क्या है, एंगल, मतलब अंदर वाला, BBA, बाहर वाला, ब्रिज वाला, अंदर वाला। तो बाहर वाला, ब्रिज वाला, अंदर वाला, इस तरह से आपको बॉन्ड एंगल रखना है, ठीक है। याद ही करना पड़ेगा, डेटा नहीं पूछेगा कोई कि कितना था, 104 था, 107 था, 109 था, 121 था, ये सब नहीं पूछेगा। पूछेगा कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो बाहर वाला टर्मिनल वो सबसे ज्यादा बड़ा है, फिर ब्रिज है और फिर अंदर वाला है। तो यहां तक आपके सारे पॉइंट्स हमने कवर कर दिए। ब्रिज बॉन्ड लेंथ सबसे बड़ा है, ये भी हमने बता दिया as compare to terminal bond length. अब एक इंटेक्स्ट क्वेश्चन आया कि boron forms BF, boron do not form BF six minus three, why? Boron BF six minus three क्यों नहीं बनाता? क्योंकि बोरोन के पास मैक्सिमम चार बॉन्ड बना सकते हैं, बोरोन सेकंड पीरियड का है, बोरोन छह बॉन्ड बना ही नहीं सकता, दैट्स इट। अब आते हैं हाइड्रोलिसिस ऑफ ट्राईहेलाइड्स पे, ध्यान दीजिएगा, हाइड्रोलिसिस ऑफ ट्राईहेलाइड्स पे आते हैं। हाइड्रोलिसिस ऑफ ट्राईहेलाइड्स, पहले तो ट्राईहेलाइड समझो। BX3 जो हम पढ़ रहे थे वो ट्राईहेलाइड ही था, BCl3, sorry BF3, BCl3, BBr3, BI3, X की वैल्यू रखना है बस आपको। तो BF3, BCl3, BBr3, BI3, अब इसमें दो तरह की हाइड्रोलिसिस होती है। जो BCl3, BBr3, BI3 है उसमें कंप्लीट हाइड्रोलिसिस है, और जो BF3 है उसमें पार्शियल हाइड्रोलिसिस है। मजा आया? तो कंप्लीट हाइड्रोलिसिस में क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। कंप्लीट हाइड्रोलिसिस में चार वाटर मॉलिक्यूल इस्तेमाल होता है। तीन वाटर मॉलिक्यूल से क्या बनता है, BOH होल थ्राइस, तीनों Cl हटके BOH होल थ्राइस बनेगा। जब चौथा वाटर मॉलिक्यूल आता है, देखो अभी भी जब BOH होल थ्राइस बना तब भी तो बोरोन के पास तीन ही बॉन्ड बने, BOH होल थ्राइस, अभी भी तो ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। तो चौथा वाटर मॉलिक्यूल आता है और उसको फाइनली BOH होल फोर माइनस बनाता है। तो BCl3, BBr3, BI3 में सब में BOH होल फोर माइनस बनेगा और चार मोल वाटर इस्तेमाल होता है, चार वाटर मॉलिक्यूल अटैक करता है। और BCl3 के केस में HCl और वहां पे HCl और यहां पे HBr HI release होगा। लेकिन BF3 में पार्शियल हाइड्रोलिसिस होता है, very important point. Partial hydrolysis क्या है भाई? पार्शियल हाइड्रोलिसिस का मतलब होता है कि सारे मॉलिक्यूल्स रिएक्ट नहीं करेंगे, कुछ ही मॉलिक्यूल्स रिएक्ट करेगा। मतलब BF3 हमने लिया तो उसमें से कुछ तो पानी से रिएक्ट करेगा, कुछ बचा रह जाएगा। तो पार्शियल हाइड्रोलिसिस में क्या होगा, ये कुछ मॉलिक्यूल पानी से रिएक्ट कर जाएगा, तो क्या बन जाएगा, BOH होल फोर माइनस और HF रिलीज हो जाएगा।
अब जो कुछ मॉलिक्यूल बचा हुआ है ना BF3 का, वो HF से रिएक्शन करके BF4 minus बनाता है। तो कंप्लीट हाइड्रोलिसिस का सब सेम है, BOH whole four minus HCl, BOH whole four minus HBr, BOH whole four minus HI। But BF3 के केस में BOH whole four minus बनेगा, HF भी बन रहा है, बट कुछ HF जो है वो BF3 से मिल चुके हैं और वो BF4 minus बना चुके हैं वेरी इजीली। अमेजिंग हो गया। अब आगे बढ़ जाते हैं आपके पास पार्शियल हाइड्रोलिसिस के बाद अब आते हैं, अगर मान लीजिए आप AlCl3, भाई हम बोरोन ट्राईहेलाइड्स पढ़ रहे हैं, एल्युमिनियम की ट्राईहेलाइड देख लो, AlCl3 की पानी से रिएक्शन करा दें, तो AlCl3 की जब हम पानी से रिएक्शन कराएंगे उस केस में क्या होगा, एल्युमिनियम तो चार से ज्यादा बॉन्ड बना सकता है, तो एल्युमिनियम के छह बॉन्ड बन सकते हैं, एल्युमिनियम चार से ज्यादा बॉन्ड बना सकता है तो एल्युमिनियम के छह बॉन्ड बन सकते हैं, तो AlH2O whole six plus three बनाता है वो, वो AlH2O whole six plus three बना देता है वेरी सिंपली। अब एक क्वेश्चन है, कह रहा है white fumes appear around the bottle of AlCl3, why? Important question है, इसी टाइप के छुपा रुस्तम क्वेश्चन पूछ लेगा। और उस पूरे आंसर को अगर आप पढ़ेंगे ना तो उसमें दो चीजें आपको दी गई है, पता कौन? एक दिया गया है कि AlCl3 का भी पार्शियल हाइड्रोलिसिस होता है। देखो लिखा हो गया अब कि anhydrous AlCl3 is partially hydrolysed. अब वाटर से करेगा, एटमॉस्फेरिक मॉइस्चर है, उसमें पानी होता है, उससे रिएक्शन करता है, तो हाइड्रोलिसिस होगा तो AlOH whole thrice तो बनेगा, साथ में HCl भी तो बनेगा। वो जो HCl है उसकी वजह से व्हाइट फ्यूम्स आ रहा होता है। चलिए यहां पे आते हैं रिएक्शन विथ एयर। अब देखो एयर में केवल एक नहीं है कि O2 से रिएक्शन करा दो, एयर में N2 भी तो है, अच्छा खासा अमाउंट है N2 का, तो एयर में O2 से भी रिएक्शन होगा, N2 से भी रिएक्शन होगा। बस ये ध्यान रखना है क्रिस्टलाइन बोरोन की रिएक्शन किसी से नहीं होगी। भाई क्रिस्टलाइन बोरोन तो स्ट्रांग था ना, वो टूट ही नहीं रहा था, उसको मेल्ट करने में तो बहुत ज्यादा हजार दो हजार केल्विन देना पड़ रहा था, वो तो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, वो हाई मेल्टिंग पॉइंट वाला है, तो वो टूट ही नहीं रहा है, टूटेगा नहीं तो रिएक्शन कैसे होगा। तो क्रिस्टलाइन बोरोन की O2 से भी रिएक्शन नहीं होती है, क्रिस्टलाइन बोरोन की N2 से भी रिएक्शन नहीं होती। हाँ, लेकिन अगर आप उसको तोड़ के पहले से ही पाउडर फॉर्म में कर दो, मतलब एमॉर्फस फॉर्म में अगर आप ले आओ उसको, तो एमॉर्फस बोरोन की O2 से रिएक्शन होगी, एमॉर्फस बोरोन की N2 से रिएक्शन होगी। तो crystalline boron do not react with air, इधर विथ O2 इधर विथ N2 नहीं करेगा, लेकिन एमॉर्फस बोरोन ध्यान दे रिएक्शन करता है, तो बोरोन ऑक्सीजन की रिएक्शन करते हैं। तो देखो बोरोन के पास थ्री चार्ज होता है और ऑक्सीजन के पास टू चार्ज होता है। क्रिस क्रॉस करोगे, इसकी टोपी उसके सर करोगे, तो ऑक्सीजन का टू बोरोन के साथ, बोरोन का थ्री ऑक्सीजन के साथ, तो B2O3 बन गया। तो एमॉर्फस बोरोन की O2 के साथ रिएक्शन करके B2O3 बनता है, Al2O3 बनता है, Ga2O3 बनता है, In2O3 बनता है, लेकिन थैलियम प्लस वन में स्टेबल है इसलिए Tl2O बनता है। तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन समझ में आई होगी, बस एक पॉइंट है कि एमॉर्फस बोरोन रिएक्शन करेगा, क्रिस्टलाइन नहीं।
अब आ जाते हैं कि सर जब इतना है तो B2O3 non metal का ऑक्साइड है, मतलब एसिडिक होगा, पढ़ाया था। जो जो लास्ट वाले दोनों हैं इंडियम और थैलियम मेटल के ऑक्साइड है, मतलब कि बेसिक होगा। लेकिन बताया था ना कि एल्युमिनियम भले ही मेटल है बट कुछ प्रॉपर्टी वो बोरोन से शो करता है, मतलब एम्फोटेरिक। अब मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक दे देता हूं एम्फोटेरिक का। जनाबे अली ने गाया कार में पंजाबी सॉन्ग, ध्यान रखिएगा, जना मतलब हो गया जेड एन, बे मतलब बीई, अली मतलब ए एल। जनाबे अली ने गाया, गाया मतलब जी ए, कार, कार मतलब सी आर, में मतलब एम एन, पंजाबी मतलब पीबी, सॉन्ग मतलब एस एन। तो जनाबे अली ने गाया कार में पंजाबी सॉन्ग। ये जितने भी हैं ये सब के सब एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बनाएंगे। तो देखो Al2O3 Ali, Ga2O3 गाया, ये सब कहां है? एम्फोटेरिक ऑक्साइड में। तो B2O3 चूंकि नॉन मेटल का है एसिडिक, IN2O3 और Tl2O basic, remaining वाले एम्फोटेरिक हो गए, बोलो हाँ या ना। इसके बाद हमारे पास आ जाएंगे क्या, एल्युमिनियम की N2 से रिएक्शन। भाई बोरोन की N2 से रिएक्शन हमने कर ली, एल्युमिनियम की N2 से रिएक्शन करके देखते हैं एल्युमिनियम की N2 से रिएक्शन कैसे होगी। अच्छा बोरोन की N2 से पहले कर लेते हैं, फिर एल्युमिनियम भी कर लेंगे, चलो साथ में। बोरोन प्लस थ्री, N2 में नाइट्रोजन माइनस थ्री, तो दोनों थ्री थ्री है, मतलब सिंपलेस्ट फॉर्म में ले आओगे वन वन, मतलब बी वन एन वन लिखो या बी एन लिख दो। सिमिलरली एल एन लिख दो, सिमिलरली एल एन लिख दो, क्लियर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आपके पास मूव कर जाते हैं। सिमिलरली एल एन हो जाएगा, बी एन और एल एन हो गया। एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स भी आपके पास चमक गए। अब कह रहा है कि जो एल्युमिनियम की आपने O2 से रिएक्शन कराई थी तो क्या बना था, Al2O3, वो एम्फोटेरिक ऑक्साइड था। लेकिन जब जब Al2O3 बनता है, एक चीज का ध्यान रखना है कि जब जब Al2O3 बनता है, इसको कहा जाता है कि एल्युमिनियम के ऊपर, जैसे मान लीजिए बच्चे कि ये एल्युमिनियम है, अब एल्युमिनियम की O2 से रिएक्शन हो गई तो एल्युमिनियम Al2O3 का लेयर बना लेता है उसके ऊपर। एल्युमिनियम एक aluminium thin film oxide layer बना लेता है, बहुत पतला एल्युमिनियम का Al2O3 का लेयर जम जाता है। अब ये लेयर जम गया तो देखो एल्युमिनियम छुप गया, एल्युमिनियम छुप गया तो it prevents aluminium from further attack. Whenever Al2O3 is formed, a thin film oxide layer is formed over aluminum. Thin film oxide layer aluminum के ऊपर बन जाता है, ठीक है, and it prevents aluminum from further attack. Aluminium को फर्दर अटैक से बचा लेता है। सो एल्युमिनियम बिकम्स पैसिव, इसलिए बच्चे एल्युमिनियम पैसिव हो जाता है क्योंकि एल्युमिनियम रिएक्ट नहीं कर पा रहा है। पैसिव का मतलब नॉन रिएक्टिव, फर्दर रिएक्ट नहीं करता है। चलिए अब आ जाते हैं reaction with acid and base.
गौर से सुनो, एसिड और बेस की जो रिएक्शन है, तो देखो बोरोन वैसे भी क्रिस्टलाइन है, वो तो रिएक्शन ही नहीं देगा पहली तो। लेकिन अगर हम एमॉर्फस बोरोन को ले आए, एमॉर्फस बोरोन भी नॉर्मल एसिड बेस से रिएक्शन नहीं देता। अगर आप चाहोगे बोरोन की रिएक्शन आप करा दो HCl से नहीं होगा, NaOH से नहीं होगा। Boron do not react with normal acid और बेस। हां ये बात क्लियर है कि boron react with oxidising acid. अगर मैं बोरोन को कॉन्क HNO3 दे दूं वो ऑक्सीडाइजिंग एसिड है, कॉन्क H2SO4 दे दूं वो ऑक्सीडाइजिंग एसिड है। तो ऑक्सीडाइजिंग एसिड क्या करेगा? बोरोन को ऑक्सीडाइज करके H3BO3 बनाएगा, बोरोन को ऑक्सीडाइज करके H3BO3 बनाएगा। और कॉन्क HNO3 क्या करेगा? NO2 बना देगा। कॉन्क H2SO4 का क्या करेगा? SO2 gas release करेगा। ध्यान दीजिए, जब एसिड से रिएक्शन करता है तो जनरली H2 gas निकलता है, metal plus acid H2 gas है, बट यहां पे बोरोन एसिड से रिएक्ट कर रहा है। डिफरेंस क्या है कि वो ऑक्सीडाइजिंग एसिड है। ऑक्सीडाइजिंग एसिड क्या करता है? इस कॉरस्पॉन्डिंग गैस निकालता है। अगर HNO3 लिया NO2 gas, अगर H2SO4 लिया तो SO2 gas निकलेगा। तो बोरोन नॉर्मल एसिड बेस से रिएक्शन नहीं करेगा, बट ऑक्सीडाइजिंग एसिड से रिएक्शन कर देगा। अच्छा, व्हाट इफ एल्युमिनियम को नॉर्मल एसिड बेस दे, तो एल्युमिनियम कर लेगा, एल्युमिनियम में कोई दिक्कत नहीं। एल्युमिनियम एल डाइल्यूट HCl डालो तो AlCl3 plus H2 gas बना देगा। Aluminium plus acid, metal plus acid, आपके पास H2 gas evolve कर देगा, AlCl3 बना देगा। एल्युमिनियम को अगर आप बेस दो, हाँ तो एल्युमिनियम बेस से भी रिएक्शन करता है क्योंकि एम्फोटेरिक नेचर का है ना। तो एल्युमिनियम प्लस NaOH अगर आप करेंगे तो NaAlOH whole four बनाता है, वो NaAlOH whole four बनाता है, सोडियम एल्यूमिनेट, ठीक है ना, मेटा एल्यूमिनेट उसको बोलते हैं। या फिर इसको कई बुक्स में ना NaAlO2 भी लिखा है, मतलब अगर आप हीट कर दो तो वहां से जो भी बचा कुचा वाटर है सब निकल जाएगा, ऑक्साइड बचेगा, NaAlO2 बनता है। समझ गए बात को? तो बोरोन की नॉर्मल एसिड बेस से रिएक्शन नहीं होगी, ऑक्सीडाइजिंग एसिड बेस से रिएक्शन होगी। ऑक्सीडाइज किसमें होता है? Boric acid, orthoboric acid H3BO3 में, और कॉरस्पॉन्डिंग गैस निकल रहा है NO2 SO2। लेकिन एल्युमिनियम रिएक्ट कर देगा, AlCl3 H2, NaAlOH4 H2, वो मेटल से भी H2 निकालता है, मेटल एसिड से भी H2 निकालता है, बेस से भी H2 निकालता है। अच्छा, व्हाट इफ एल्युमिनियम को वो दे दें ऑक्सीडाइजिंग एसिड्स, मान लो अगर हम एल्युमिनियम को कॉन्क HNO3 conc H2SO4 दे दें तो क्या होगा? हाँ, एल्युमिनियम भी ऑक्सीडाइज हो जाएगा, जैसा बोरोन हुआ था BOH होता है इसमें H3BO3 में, वैसे एल्युमिनियम भी ऑक्सीडाइज होगा। कहां होता है? Al2O3, thin film oxide layer, protective layer, aluminium को फर्दर अटैक से बचाता है, एल्युमिनियम बिकम्स पैसिव। कहानी खत्म, कहानी खत्म, Al2O3 का लेयर बन जाएगा।
अच्छा, हैलोजन से अब जाके रिएक्शन करा रहा है, जबकि हमने हैलोजन की तो रिएक्शन काफी पढ़ ली। तो B X three, A L X three and so on बनेगा आपके पास। बी एक्स थ्री बनेगा, ए एल एक्स थ्री बनेगा, जी ए एक्स थ्री बनेगा, T L, I N X three बनेगा, टी एल एक्स बनाएगा क्योंकि टी एल प्लस वन है। अब कह रहा है रिएक्शन विथ वाटर, ध्यान दीजिए बड़ी इंपॉर्टेंट होगी, जेई मेंस में पूछा गया सवाल। बोरोन फैमिली रिएक्शन करता ही नहीं वाटर से, Boron family do not react with water. आप बोरोन को चाहे आप हॉट वाटर दे दो, कोल्ड वाटर दे दो, नहीं करेगा। गैलियम को हॉट कोल्ड दे दो, नहीं करेगा। इंडियम को हॉट कोल्ड दे दो, नहीं करेगा। थैलियम को हॉट कोल्ड दे दो, नहीं करेगा। लेकिन एल्युमिनियम का Al2O3 तो है, एल्युमिनियम ठंडे पानी से नहीं करता, कोल्ड वाटर से नहीं करता, बट एल्युमिनियम को अगर आप हॉट वाटर दोगे तो Al2O3 से रिएक्शन कर देता है। एल्युमिनियम को अगर आप हॉट वाटर दोगे तो Al2O3 reaction करके बना देता है। और बचा हुआ जो देखो ऑक्सीजन था वो एल्युमिनियम के साथ आ गया वाटर में से, बट जो हाइड्रोजन बचा वो H2 gas बना के निकल जाता है। तो only aluminium metal reacts with water, वो भी hot water, and releases H2 gas. Clear यहां तक? लास्ट, अच्छा, जब जब Al2O3 बनेगा, protective thin film oxide layer is formed, it prevents aluminium from further attack and aluminium becomes non reactive and aluminium becomes passive. मात्र तीन कंपाउंड्स ऑफ बोरोन आपको पढ़ने हैं, मात्र तीन। फिर बता दो कौन कौन से? बोरैक्स, सिंदूर, सुहागा, दूसरा ऑर्थोबोरिक एसिड H3BO3, और तीसरा बड़ा इजी है B2H6 diborane. पढ़ेंगे अभी। बोरैक्स जो है Na2B4O7.10 water. अच्छा, बोरिक एसिड का मन में सोचिए फॉर्मूला H3BO3। अच्छा, आप सोचिए इसके बारे में B2H6 diborane, ये हो गया उसका फॉर्मूला। अगर मैं बोरैक्स स्टार्ट करता हूं, चलो, तो बोरैक्स का सबसे पहले फॉर्मूला पूछा गया तो Na2B4O7.10 water. Borax अब सिंदूर है, लोगों को लगता है लाल कलर का होगा, नो, बोरोन के कंपाउंड्स जो है वो व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड है। अब उसमें आप लाल पिगमेंट डाल दो तो लाल कलर, हरा डाल दो हरा कलर का सिंदूर निकल जाएगा, आप पीला डाल दो तो पीला कलर का सिंदूर निकल जाएगा। इसमें क्या है, वो तो कलर पिगमेंट के ऊपर है, आप क्या डाल रहे हो। बट बोरैक्स जो है वो व्हाइट कलर का होता है, ओरिजिनली व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। आप उसको पीस के फिर पाउडर वाउडर बनाते हैं, ठीक है। एक और चीज इसमें लिखा गया है कि सर एक्चुअल फॉर्मूला इसका बताओ बोरैक्स का। तो बोरैक्स का एक्चुअल फार्मूला Na2B4O7.10 water नहीं है। बोरैक्स का एक्चुअल फार्मूला है Na2, फिर कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स में B4O5OH whole four, चार बोरोन पांच ऑक्सीजन और चारों बोरोन से OH OH लगा है। आप स्ट्रक्चर देख लीजिएगा, यहां पे एज इट इज, यहां पे एज से लिखा हुआ है, यहां पे इस साइड में।
Na2B4O5OH whole four dot eight water, इसमें कितने वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है? दस नहीं आठ, समझ गए? Na2B4O5OH whole four dot eight water हो गया आपके पास। नेक्स्ट कह रहा है कि कितने बीओबी लिंकेज हैं पूरे बोरैक्स में, तो गिनो पांच बीओबी लिंकेज हैं, चार तो साइड में और एक बीचों बीच निकल रहा होगा। और पूछ रहा कितने वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है, बोल दीजिए आठ। अब मैं आपको एक कहानी सुनाता हूं छोटी सी, जिसमें मैं बताता हूं हॉट सिंदूर वाली लड़की की कहानी। एक लड़की है जो सिंदूर लगाती है और बहुत हॉट है। हॉट का मतलब हो गया H A W T. WhatsApp पे आप लोग ऐसे लिखते हैं ना, लुकिंग हॉट, है ना, it's too hot in summer ऐसे लिखते हो, तो एच ए डब्ल्यू टी आजकल नया जमाना में ऐसे लिख रहे हैं। What is H A W T hot? H का मतलब है पहले हीट करना है, ए का मतलब है पहले फिर एसिड डालना है, तीसरे नंबर पे वाटर डालना है, और टी का मतलब टेम्परेचर डालना है। H A W T, heat acid water temperature. तो बोरैक्स क्या है? N A two B four O seven dot ten water. जैसे आप हीट करोगे सारा पानी खत्म, N A two B four O seven बन जाएगा। पहला रिएक्शन हीटिंग ऑफ बोरैक्स पहला हुआ, पानी खत्म, N A two B four O seven. अब ये जो N A two B four O seven है, इसको मैंने दूसरे स्टेप में H के बाद A दिया, एसिड, एसिड मतलब HCl, खट से एसिड, HCl डाला उसमें, N A two B four O seven में एसिड डाल दिया। कैसे हुआ? पहले का प्लस दूसरे के माइनस के साथ, तो पहले का प्लस है Na plus, दूसरे का माइनस है Cl minus, NaCl। फिर दूसरे का प्लस पहले का माइनस, दूसरे का प्लस है H plus, पहले का माइनस है B four O seven minus two, तो H two B four O seven बन गया। नेक्स्ट कहानी, दिस इज टेट्राबोरिक एसिड, समझे आप, this is tetraboric acid H two B four O seven. Third step क्या है? पहले स्टेप में आपने N A two B four O seven बनाया, दूसरे स्टेप में N A two B four O seven में एसिड डाल के HCl डाल के H two B four O seven बनाया, तीसरे स्टेप में जो H two B four O seven बना है उसमें आप वाटर डाल दो, तो क्या बन जाएगा? H three B O three बन जाएगा, बोरिक एसिड, ऑर्थोबोरिक एसिड जिसको बोलते हैं। ठीक है, बोरोन के किसी भी कंपाउंड में पानी डालते हो, खट से आपके पास और बोरिक एसिड, ऑर्थोबोरिक एसिड बना देता है। तो तीन स्टेप कंप्लीट हो गया। फिर टेम्परेचर की बात है, जब आप H three B O three, अब इसमें भी तो पानी है, पानी डाल के तो बनाए हो, जब आप इसको टेम्परेचर बढ़ाते हो, H A W T, T में टेम्परेचर बढ़ाते हो, खट से बी टू ओ थ्री बन जाता है, सारा वाटर निकल जाएगा, एच टू ओ निकल गया, B two O three, boric anhydride बोलते हैं, कई बार इसको बोरिक ऑक्साइड भी बोला जाता है, बी टू ओ थ्री। तो ये चार मेजर रिएक्शन है जैसे सारा कवर हो जाएगा। बोरैक्स, एक एसिड डालने वाला, एक वो हीट वाला, एक टेम्परेचर वाला और एक वाटर वाला। हीट किया N A two B four O seven, acid डाला H two B four O seven, उसमें पानी डाला H two B four O seven में, boric acid H three B O three, उसको हीट किया B two O three boric anhydride या बोरिक ऑक्साइड।
फिर आते हैं आपके पास रिएक्शन विथ वाटर। तो ये जो सिंदूर है Na2B4O7, इसकी पानी से रिएक्शन कराओ। वैसे हम करा चुके हैं बट फिर कराते हैं। अगेन क्या बन रहा है, तो आपके पास बन रहा है, याद करो पहले का प्लस दूसरे का minus, Na plus OH minus NaOH बन गया। फिर क्या बन रहा है, H2B4O7 बन रहा है ना, नहीं H3BO3। फिर मैं क्या कर, Na2B4O7 में पानी डाला है, तो हमेशा बोरोन के किसी भी कंपाउंड में पानी डालो तो H3BO3 तो बनना है, और पहले का प्लस दूसरे का माइनस बनाओ NaOH। अब NaOH एक स्ट्रॉन्ग बेस है, H3BO3 एक वीक मोनोबेसिक एसिड है। वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का कॉम्बिनेशन स्ट्रॉन्ग बेस होता है। तो सिंदूर को पानी में मिलाने से बेसिक, बेसिक सॉल्यूशन मिल रहा है। ये क्वेश्चन भी आ चुका है, what is the nature of the final solution when borax is diluted in water, that is base, strong base. क्योंकि Na2B4O7 जो बोरैक्स है उसको पानी में डाला तो NaOH और H3BO3 बन रहा था, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का कॉम्बिनेशन बन रहा था। तीसरा हीटिंग इफेक्ट, Na2B4O7 को जब आप पानी में, जब आप क्या करते हो, हीट करते हो तो क्या बनता है, सारा पानी गायब हो जाएगा, पानी इवापोरेट हो गया, Na2B4O7 बन गया। Na2B4O7 का नाम क्या होता है, सोडियम मेटाबोरेट। याद रखिए Na2B4O7 is sodium metaborate, H2B4O7 is tetraboric acid. अब ये जो अपने Na2B4O7 sodium metaborate है, ये जब आप हीट करते हो तो देखो Na2B4O7.10 water को आप हीट कर रहे हो तो पानी निकलेगा, पानी इवापोरेट होगा। अब जब पानी निकलेगा तो अपना रास्ता बना के निकलेगा। तो क्या करता है, जैसे रोटी होती है, आटे को जब आप रखते हो तवे पे तो फूल जाता है, क्योंकि जो उसमें पानी है वो इवापोरेट होता है, तो जब आप रास्ता बनाते हो तो फूल जाता है। उसी तरह Na2B4O7.10 water में जैसे ही आप हीट मारोगे वाटर इवापोरेट होगा, वाटर इवापोरेट होगा तो अपना रास्ता बनाएगा और वो रोटी की तरफ फूल जाएगा। इसीलिए when borax is heated it swells up, फूल गया। क्यों? क्योंकि पानी निकलने का रास्ता बन गया, Na2B4O7 बन गया। Na2B4O7 का नाम क्या है? Na2B4O7 का नाम है सोडियम मेटाबोरेट। अब जब आप इसको और हीट करते हो, जब आप इसको फर्दर हीट करते हो तो क्या बनता है, ट्वाइस NaBO2 plus B2O3। ध्यान देने की जरूरत है कि बोरैक्स को सोडियम मेटाबोरेट, सोडियम मेटाबोरेट को फर्दर हीट करोगे तो इट बनता है ट्वाइस NaBO2 plus B2O3, और इसी को कहते हैं बोरैक्स बीड। ध्यान रखिएगा बोरैक्स बीड क्या है, स्टोइकोमेट्री इंपॉर्टेंट है, ट्वाइस NaBO2 plus B2O3। पहले ये जो, जो ट्वाइस NaBO2 plus B2O3 जब बनता है तो it is a transparent liquid, लेकिन जब आप इसको लंबे समय तक छोड़ दो, ठंडा होने दो, तो it solidifies like a glass, it solidifies like a glass known as borax bead. इसको हम ग्लास की तरह सॉलिडिफाई कर लेते हैं, इसको हम कहते हैं बोरैक्स बीड। अच्छा, बोरैक्स बीड हम बना क्यों रहे हैं, इतना हीट करके इसको बनाया क्यों? Because it identifies transition metals. ये ट्रांजिशन मेटल्स का पहचान करता है on the basis of colour.
भाई जब हीट किया तो पहले बना Na2B4O7, उसको और हीट किया तो पहले बना, फिर बना वो twice NaBO2 plus B2O3, इसको कहते हैं बोरैक्स बीड। बोरैक्स बीड का काम है it identifies transition metal. Transition metals को किसी सॉल्ट वॉल्ट से पता करना है तो बोरैक्स बीड का इस्तेमाल करते हैं। और किस बेसिस पर, किस बेसिस पर यह पता करता है, तो ये उसका बेसिस होता है कलर। कलर के बेसिस पर वो आइडेंटिफाई करता है। एक एग्जाम्पल भी थी आपके एनसीईआरटी में, कह रहा है कि अगर मैं कोबाल्ट बोरेट को हीट कर देता हूं बोरैक्स बीड के साथ, कोबाल्ट ऑक्साइड को मैं हीट कर देता हूं बोरैक्स बीड के साथ, तो कोबाल्ट बोरेट बनता है CoBO2 whole twice. NaBO2 था ना, तो वहां से Na हट के कोबाल्ट आ गया, तो CoBO2 whole twice हो गया, कोबाल्ट बोरेट बन गया। अब जो कोबाल्ट बोरेट है इसी का कलर हो जाता है, जैसे कोबाल्ट है तो ब्लू कलर का हो जाएगा, this is blue bead, blue coloured bead. अब इसको कैसे करते हैं ध्यान देना। जो बोरैक्स बीड है twice NaBO2 plus B2O3, उसको हम Bunsen burner flame, again I am repeating, Bunsen burner flame पूछा जाएगा कहां पे हीट किया जाता है, तो बंसन बर्नर फ्लेम में हम हीट करते हैं, ठीक है। तो बंसन बर्नर फ्लेम में हीट करते हैं on a loop of platinum wire. अब वो होता है ना कंटा फंसाते हैं बिजली के लिए, तो वैसे ही हमने क्या किया, तार को मोड़ के एक लूप बना लिया, गोला कलर का लूप प्लैटिनम वायर का, जिसके ऊपर हम कोबाल्ट ऑक्साइड रखते हैं और जिसको हम डिप करते हैं बोरैक्स बीड में और जाके उसको हीट करते हैं फ्लेम के ऊपर, तो वो कलर दिखाता है। अगर ब्लू कलर आ रहा है मतलब कोबाल्ट होगा। तो कोबाल्ट का ट्रांजिशन मेटल को पता करने के लिए बोरैक्स बीड का इस्तेमाल होता है। कोबाल्ट बोरेट बनता है CoBO2 whole twice. Cobalt oxide ने बोरैक्स बीड के साथ रिएक्शन किया था। नेक्स्ट आ जाता है orthoboric acid, the second compound, H3BO3 orthoboric acid. अब देखो इसको व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड है, एसिड से हमारे दिमाग में आता है कि पानी पानी की तरह कुछ होगा, लिक्विड होगा, नहीं। बोरोन का दोनों कंपाउंड ऊपर वाले, बोरेक्स हो चाहे ऑर्थोबोरिक एसिड हो, है ये व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड। और सोपी टच होता है, सोपी टच का मतलब स्लिपरी है, आपस में फिसल रहा है। क्यों, आगे बताऊंगा। क्योंकि H3BO3 में H bond होता है, H bond वीक बॉन्ड होता है, इसलिए लेयर्स आपस में फिसल रहे होते हैं, स्लिपरी होता है, इसलिए सोपी टच आता है इसमें। इसको क्या लिखा गया कि orthoboric acid has a soapy touch, white crystalline solid होता है। सर ठंडे पानी में ये जो बोरैक्स बीड है वो स्पैरिंगली सॉल्युबल है, आधा अधूरा सॉल्युबल है, पूरी अच्छे तरह से सॉल्युबल नहीं है, but on heating, heat high temperature पे सॉल्युबल हो जाता है।
अब आते हैं तीन मेथड ऑफ प्रिपरेशन NCERT में दिए गए हैं। तो H3BO3 बनाने के लिए मैंने एक छोटा सा काम बोला था कि भाई पानी डाल दो, बोरेन बोरोन वाले कंपाउंड में बन जाएगा। तो Na2B4O7 नहीं, हाँ Na2B4O7 आप क्या लोगे, सोडियम मेटाबोरेट। उसमें अगर आप पानी डालते हो और साथ में एसिड भी डालते हो, याद करो पहले हम एसिड डालेंगे ना, H2B4O7 बनेगा, फिर हम पानी डालते थे थर्ड स्टेप में, तब जाके वो H3BO3 बनता था। तो वही किया है कि बोरेक्स में से पहले पानी निकाल दो तो Na2B4O7 plus water plus acid, या फिर प्लस एसिड प्लस वाटर। जब आप दोनों डाल दो तो एसिड डालने से H2B4O7 बना, पानी डालने से H3BO3 बन गया। बोरोन का ट्राई हैलाइड BCl3, इसमें भी पानी डालोगे तो H3BO3 बन जाएगा। बोरोन का B2H6, इसमें भी पानी डालोगे तो B2H6 बन गया। तो बोरोन का कोई भी कंपाउंड में पानी डालने से H3BO3 बन रहा है। अच्छा, एक जगह और पढ़ाया था H3BO3 बनना, कहां पे? When boron reacts with concentrated nitric acid oxidizing acid, when boron reacts with concentrated H2SO4 यानी कि ऑक्सीडाइजिंग एसिड्स, तो वहां भी क्या बन रहा था, H3BO3 और NO3, HNO3 के केस में NO2 गैस और H2SO4 के केस में SO2 गैस। बढ़िया। अब जो H3BO3 का स्ट्रक्चर है उसको देख लीजिएगा, उसमें क्या है, यहां पे हमने जो बनाया है वो पेज दिया है, वो देख लीजिएगा कि H3BO3 में जो BO3 यूनिट्स हैं सर्कल किया गया है, these BO3 units are joined by H bond. ये BO3 यूनिट्स H बॉन्ड के थ्रू ज्वाइन होते हैं, ठीक है, और H बॉन्ड के थ्रू ज्वाइन होते हैं, H बॉन्ड वीक बॉन्ड होता है इसलिए स्लिपरी हो जाता है, एक दूसरे पे स्लिप कर रहे होते हैं। फिर कह रहा है क्वेश्चन कि why is H3BO3 weak monobasic acid, क्यों इसको हम वीक एसिड कंसीडर करते हैं, ठीक है, why it is weak monobasic acid. और दूसरा, it is why it is not a protonic acid, इसको हम प्रोटोनिक एसिड क्यों नहीं कहते। H3BO3 पहले समझते हैं प्रोटोनिक एसिड क्यों नहीं कहते, फिर मैं इसी दौरान समझाऊंगा कि वीक मोनोबेसिक एसिड कैसे है ये, ठीक है। चलिए, तो H3BO3 सबसे पहले देखिएगा, it is not a protonic acid, it is a Lewis acid. कैसे? तो देखो प्रोटोनिक एसिड वो होता है जो खुद का H प्लस डोनेट करे, जैसे H2SO4 खुद का H प्लस देता है, HNO3 खुद का H प्लस देता है, H3PO4 खुद का H प्लस देता है। बट बोरिक एसिड खुद का H प्लस नहीं देता है। क्यों? क्योंकि जब हम बोरिक एसिड लेंगे BOH होल थ्राइस, बोरोन में तीन बॉन्ड बनाया, वैकेंट ऑर्बिटल होगा, वाटर से रिएक्शन करने के बाद ऑक्सीजन का लोन पेयर उसमें हम डोनेट कराएंगे, तो बनेगा BOH होल फोर माइनस और एक H प्लस रिलीज होता है। BOH होल थ्राइस में जब चौथा वाटर मॉलिक्यूल अटैक करता है तो BOH होल फोर माइनस और एक H प्लस रिलीज होता है, वो H प्लस वाटर का ही होता है। जो चौथा वाटर मॉलिक्यूल जो जाता है ना, उसमें से OH तो जुड़ गया BOH होल फोर माइनस, जो H प्लस है वो वाटर का था।
चौथे वाटर मॉलिक्यूल से OH BOH whole four minus में जुड़ गया और H प्लस बाहर निकल गया। तो ये देखो खुद का H प्लस तो दिया ही नहीं, BOH होल थ्री था, अब BOH होल फोर हो गया, जैसा था बढ़ ही गया, खुद का H प्लस रिलीज नहीं कर पाया, ये वाटर का H प्लस रिलीज किया। Therefore it is not a protonic acid. Protonic acid वो होते हैं जो खुद के H प्लस डोनेट करे पानी में, बट ये पानी में जाके पानी का ही H प्लस डोनेट कर देता है, इसको कहते हैं बेवफा एसिड। पहले इसने पानी से जाके बॉन्ड बनाया और पानी का ही H प्लस तोड़ दिया, पानी का ही H प्लस रिलीज कर दिया। तो it is not a protonic acid but it is a Lewis acid. इसको एसिड क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये लुईस एसिड है यार। लुईस एसिड क्या होता है? जो लोन पेयर एक्सेप्ट करे, और ये एक्सेप्ट करता है। BOH होल थ्री, इसमें तीन ही तो बॉन्ड है, तीन बॉन्ड है तो छह ही तो इलेक्ट्रॉन है, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए लोन पेयर चाहिए। अमेजिंग, बढ़िया हो गया, मजा आ गया। अब आगे बढ़ते हैं कि सर ये एक वीक मोनोबेसिक एसिड क्यों बोलते हैं? अरे सर वीक तो होगा ही ना, क्योंकि खुद का H प्लस नहीं डोनेट कर रहा। और दूसरा मोनोबेसिक क्यों? क्योंकि केवल एक ही तो H प्लस डोनेट कर रहा है। जो खुद का H प्लस डोनेट करे वो प्रोटोनिक है, वो स्ट्रांग है। ये खुद का H प्लस दे ही नहीं रहा, वीक मोनोबेसिक है। अच्छा, हीटिंग इफेक्ट बताओ। H3BO3 को अगर हम 370 केल्विन से ज्यादा पे हीट करते हैं तो बनाता है HBO2। क्या बनता है? HBO2। ये क्या है? Metaboric acid. ऑर्थोबोरिक एसिड क्या था? H3BO3। मेटाबोरिक एसिड क्या है? HBO2। थोड़ी छोटी छोटी टर्म्स आपसे पूछेगा। इसको फर्दर आप हीट कर दोगे तो ये B2O3 कन्वर्ट हो जाता है। सीधा सीधा सारा हाइड्रोजन सारा वाटर निकल गया, बोरिक एनहाइड्राइड या बोरिक ऑक्साइड बना दिया। अब डाइबोरेन लास्ट कंपाउंड है इसका, ठीक है, डाइबोरेन। तो डाइबोरेन में प्रिपरेशन है सबसे आसान, एक तो नॉर्मल प्रिपरेशन है। तो देखो डाइबोरेन का प्रिपरेशन ना रिड्यूसिंग एजेंट से ही होता है, याद करने का बड़ा सिंपल तरीका, रिड्यूसिंग एजेंट से करा दो। पहला है LiAlH4 से, दूसरा है NaBH4 से, तीसरा है मेटल हाइड्राइड से NaH से। भाई तीन प्रिपरेशन रिएक्शन है B2H6 का, तीनों रिड्यूसिंग एजेंट से है। मेटल हाइड्राइड्स रिड्यूसिंग होते हैं, NaH भी रिड्यूसिंग है, NaBH4 सोडियम बोरोहाइड्राइड रिड्यूसिंग एजेंट है, LiAlH4 तो सबसे स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट में माना जाता है। तो अगर हम BF3 को, सबसे पहला नॉर्मल प्रिपरेशन BF3 को बोरोन ट्राइफ्लोराइड BF3 को LiAlH4 देते हैं तो LiAlH4 रिड्यूसिंग एजेंट है, और रिड्यूसिंग एजेंट का एक प्रॉपर्टी होता है, <clears throat> वो प्रॉपर्टी कहता है कि H माइनस डोनेट करेगा, H माइनस देगा मतलब बोरोन पे जाके H माइनस अटैक होगा, मतलब B2H6 बनेगा। तो BF3 इनर्ट एटमॉस्फेयर में करते हैं क्योंकि रिएक्शन बहुत तगड़ा ना हो जाए, ठीक है ना। इसको हम डाई इथाइल ईथर के इनर्ट एटमॉस्फेयर में करते हैं। BF3 plus LiAlH4 B2H6 बनेगा, और Li जो है वो LiF बनेगा, Li plus F minus. Al जो है वो AlF3 बनता है, Al प्लस थ्री F माइनस।
सेकेंड प्रोसेस जो ये लेबोरेटरी प्रोसेस है, क्या है? NaBH4 plus I2, तो NaI और B2H6 बनता है, sodium plus I minus NaI और B2H6 बनता है। तीसरा होता है इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन। इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन क्या है? अगर मैं BF3 को NaH से रिएक्शन कराऊं, अगर मैं BF3 को NaH से रिएक्शन कराऊं तो क्या होगा? तो BF3 NaH again reducing agent है, फिर से H माइनस आएगा, B2H6 बन जाएगा। और देखोगे आपके पास क्या है, Na है और F है, तो NaF बन जाएगा। डाइबोरेन जो है वो कलरलेस है, Diborane is a colourless compound. जैसे उसमें आ रहा था ना कि व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड, इसमें कोई कलर नहीं है बोरोन हाइड्राइड में, लेकिन ये इतना रिएक्टिव है कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में आने से ही आग लग जाता है। ये कलरलेस है, इतना रिएक्टिव है कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में आने से आग लग जाता है। B2H6 plus O2 B2O3 बनता है, B2H6 plus O2 B2O3 plus water, और हाईली एक्सोथर्मिक, मतलब डेल्टा H 2000 किलो जूल पर मोल है, डेल्टा H माइनस 2000 किलो जूल मतलब माइनस 1976 है, बट आपको डेटा नहीं याद रखना, वो हमारे लिए जरूरत है। B2H6 इतना तगड़ा ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन देता है, 2000 किलो जूल पर मोल, मतलब हाई एनर्जी हो जाता है। अच्छा एक क्वेश्चन पूछ लूं, B2H6 को पानी में मिलाने से क्या मिलता है? बोरोन का कोई भी कंपाउंड हो पानी में मिलाने से BOH होल थ्राइस बनता है, ऑर्थोबोरिक एसिड बनता है। नेक्स्ट रिएक्शन वही था। अच्छा एक और बात, B2H6 ये क्या है? B2H6 is a dimer of BH3, that's it. ये डाइमर है BH3 का। तो अच्छा डाइमर है BH3 का, इसका मतलब है कि सर ये B2H6 बनाना बॉन्ड बना रहा है, डाइमर मतलब बनाना बॉन्ड बनेगा, बिल्कुल। क्या सराउंडिंग एटम के पास लोन पेयर है? अगर सराउंडिंग एटम के पास लोन पेयर होता तो थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन बोलते, बट सराउंडिंग एटम के पास लोन पेयर ही नहीं है, मतलब ये three centre two electron bond हो गया। और three centre two electron bond ये वीक बॉन्ड, ये ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है इनका, ये अनस्टेबल होते हैं थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाले, ठीक है ना। परमानेंटली ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता है, मोमेंटरीली ऑक्टेट कंप्लीट होता है इनका B2H6 का, ऑल थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन का इनफैक्ट। तो ओवरऑल ये हमेशा के लिए स्टेबल नहीं हो पाए B2H6, ये थोड़ी थोड़ी देर के लिए स्टेबल होते हैं, फ्लक्चुएटिंग बॉन्ड होता है, इधर से इधर इलेक्ट्रॉन करते रहता है। तो क्या होगा, B2H6 ओवरऑल ये अनस्टेबल है, ये ऑक्टेट इसका कंप्लीट नहीं है। तो क्या होगा सर, जैसे ही B2H6 को मौका मिलेगा वो ऑक्टेट कंप्लीट करने का बहाना ढूंढेगा। तो B2H6 अगर मैं NME थ्राइस, मतलब N से तीन मिथाइल जुड़े हुए हैं, N के पास लोन पेयर है, तो जैसे ही B2H6 को दिखा यार ये तो अनस्टेबल है, अमोनिया का सॉरी नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, तो खट से क्या करेगा, B2H6 टूटेगा BH3 में और यहां अमोनिया से एडक्ट बना लेगा, तो वहां पे चार बॉन्ड बन के स्टेबल हो जाएगा।
तो मैंने B2H6 के साथ दो अमोनिया लेना, दो NMe थ्राइस लेना पड़ेगा, तो दोनों BH3 molecule coordinate bond बना के स्टेबल हो जाएंगे, एकदम सही। नेक्स्ट, अगर मैं यही B2H6 को C ट्रिपल बॉन्ड O से करा दूं तो C ट्रिपल बॉन्ड O में कार्बन पे माइनस, कार्बन पे लोन पेयर होता है, ये लोन पेयर बोरोन पे जाके अटैक मार देगा, तो B2H6 टूट के BH3 में कन्वर्ट हो जाएगा और BH3 फर्दर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना देगा CO से। नेक्स्ट हम आप पे आ जाते हैं आपके पास कि सर बोराजीन क्या रिएक्शन है, यही B2H6 की रिएक्शन है। B2H6 टेम्पररीली स्टेबल होता है, परमानेंटली स्टेबल नहीं होता है। तो NH3 को देखते ही सोचा कि यार मैं B2H6 टूट जाता हूं और मैं अमोनिया से जाकर रिएक्शन कर लेता हूं, लोन पेयर ले लेता हूं, एडक्ट बना लेता हूं। यही होता है, B2H6 अमोनिया से रिएक्शन करके B3N3H6 बनाता है, टूट टाट के रीअरेंज होके, हीटिंग और रीअरेंज होके B3N3H6, इसको कहते हैं बोराजीन। B3N3H6 बोराजीन, इसी को कहते हैं इनऑर्गेनिक बेंजीन। इनऑर्गेनिक बेंजीन में क्या होता है, जैसे ऑर्गेनिक बेंजीन क्या है, कार, छह कार्बन है, sp2 रिंग है, ऑल्टरनेट पाई बॉन्ड है। यहां पे छह कार्बन की जगह बोरोन नाइट्रोजन ऑल्टरनेट है और ऑल्टरनेट पाई बॉन्ड यहां भी है, और वहां भी छह कार्बन से छह हाइड्रोजन जुड़ा है, यहां भी छह एटम से छह हाइड्रोजन जुड़ा है, हर बोरोन से हर नाइट्रोजन से आपके हाइड्रोजन जुड़ा है। B3N3H6 alternate pi bond है। ध्यान दो तो बोरोन भी तीन बॉन्ड बना रहा है, नाइट्रोजन भी तीन सिग्मा बॉन्ड बना रहा है, मतलब मतलब बोरोन और नाइट्रोजन के दोनों के स्टेरिक नंबर तीन आ रहा है, मतलब दोनों sp2 है। लेकिन इनऑर्गेनिक बेंजीन ज्यादा रिएक्टिव है क्योंकि इनऑर्गेनिक बेंजीन में चार्ज है। क्यों? क्योंकि बोरोन और नाइट्रोजन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है। वैसे भी चार्ज दिख रहा है कि बोरोन ने एक्सेप्ट किया है, नाइट्रोजन ने डोनेट किया है, डोनर पर प्लस एक्सेप्टर पे माइनस, नाइट्रोजन पे प्लस बोरोन पे माइनस आ जाएगा। ऑर्गेनिक बेंजीन में सारे sp2 है, कोई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस नहीं है, तो वहां पे कोई चार्जेस नहीं आ रहे। लेकिन इलेक्ट्रो यहां पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है, साथ में डोनर है तो प्लस एक्सेप्टर है तो माइनस, तो यहां पे प्लस माइनस चार्ज है। इनऑर्गेनिक बेंजीन में चार्ज है और चार्ज है तो भाई ये रिएक्टिव होगा, तो B3N3H6 is reactive. चलो, तो यहां तो आपके पास आ गया है inorganic benzene is more reactive than organic benzene because polar है और पोलर वाले रिएक्टिव होते हैं। अच्छा, अब कहेगा B3N3H6 का ओवरऑल मॉलिक्यूल क्या है, पोलर है कि नॉन पोलर? भाई नॉन पोलर हो जाएगा ओवरऑल मॉलिक्यूल। पता क्यों? क्योंकि बोरोन पे तीन प्लस चार्ज आ जाएगा तीनों बोरोन पे, और तीन नाइट्रोजन पे माइनस चार्ज है, तो plus three minus three, overall it is neutral, but the bonds are charged, bonds are polarised. Structure of diborane वही है, यहां पे आपको स्ट्रक्चर दिया हुआ है इस वाले पेज पे। यहां पे अब स्ट्रक्चर ऑफ डाइबोरेन में क्या होगा आपके पास, ये बनाना बॉन्ड है, थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड आएगा। इस आठ में से छह एटम जो है वो सेम प्लेन में होते हैं, दो atom out of the plane होते हैं। छह कौन से एटम है, दो बोरोन और चार हाइड्रोजन सेम प्लेन में है, एक हाइड्रोजन अबव द प्लेन, एक हाइड्रोजन बिलो द प्लेन।
चलो नेक्स्ट आ जाएंगे आपके पास two bridging hydrogen above and below the plane. अब आते हैं four terminal hydrogen are two centre two electron. क्या होता है, जो चार इधर इधर वाले हैं वो टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन है, और जो ब्रिजिंग वाले हैं वो थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, हाइब्रिडाइजेशन तो बोरोन के चार सिग्मा बॉन्ड है इसलिए sp3 होगा। लास्ट आता है borohydride. Borohydride is BF4 minus. कोई भी एम एच, कोई भी मेटल हाइड्राइड ले लीजिए और आप बी टू एच सिक्स की रिएक्शन करा दीजिए, तो मेटल हाइड्राइड में होता है H minus, H minus भी लोन पेयर ही है ना एक तरह से, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, माइनस चार्ज मतलब एक और आ गया तो लोन पेयर हो गया। तो B two H six lone pair देखते ही क्लीवेज हो जाता है, cleavage of B two H six मतलब बी टू एच सिक्स टूट जाता है, मतलब B H four minus है ना, बी एच थ्री में टूट गया और एच माइनस टूट लेके बी एच फोर माइनस बना लिया, M plus B H four minus, इसको हम कहते हैं बोरोहाइड्राइड्स, या फिर एक और नाम है इसका टेट्राहाइड्राइड्रोबोरेट। ठीक है, दैट्स इट, है ना। इसको बोरोन फैमिली आपका यहां तक फिनिश हुआ। तो जो मैं बोल रहा हूं बच्चों उसको विजुअलाइज करना है, ठीक ना। और देखो आप लोग घबराया मत करो किसी भी चीज से, है ना। मैं कल कहीं कोट पढ़ रहा था कि बड़ा अच्छा कोट था, कोट ऐसा है कि बार बार गिर कर संभल रहा हूं मैं, सुनिएगा बड़े गौर से, कि बार बार गिर कर संभल रहा हूं मैं, ऐ मुश्किलों, बार बार गिर गिर कर संभल रहा हूं मैं, ऐ मुश्किलों देखो कितना मजबूत हो रहा हूं मैं। कई लोग ना मान लो इंस्टेंटेनियस सक्सेस सब लोग चाहते हैं कि आज तैयारी कर रहे हैं आज मिल जाए, आज हम नौकरी कर रहे हैं आज हम स्टार बन जाए, आज ही शाहरुख खान, शाहरुख खान एक दिन में बनना था क्या? तीस साल लग गए यार। सलमान खान <laughs> एक दिन में बना था क्या? सुपर फ्लॉप सुपर फेलियर्स बहुत ज़्यादा। आप शाहरुख खान को देखो ना, पिछले सात आठ साल में कितनी फेलियर्स आई हैं, अब जाके वो थोड़ा चला। सेम सलमान खान के साथ भी एक दो मूवी हिट होती है, तीन चार तो फ्लॉप ही होता है ना। अक्षय कुमार के साथ भी वही है। आप विराट कोहली का एग्जाम्पल लो ना, हर मैच में छक्का थोड़ी मारता है। आप महेंद्र सिंह धोनी का लो ना यार, उनका भी तो बुरा फॉर्म आता है। सचिन तेंदुलकर भी जीरो पे आउट होते हैं यार, विराट वीरेंद्र सहवाग भी जीरो पे आउट हुए। तो मुश्किलें आती है, गिरना होता है, संभलना होता है, इसी का नाम है जिंदगी। ऐसा नहीं कि एक झटका लगा गिरे और हम तो इतने कमजोर थे कि हम उठ ही नहीं पाए। कमजोर नहीं बनना, बस लड़ाकू बनना है, अंदर से एकदम ऐसा रहना है कि चलो इस बार नहीं अगली बार सही, इस बार नहीं अगली बार सही, दैट्स इट, होगा। हाँ, हमें अपने आप से ऑनेस्ट रहना है कि हम अपना ईमानदारी से काम करेंगे, वो समय आएगा, है ना। नेचर देखो, जब तक नेचर आपको टेस्ट नहीं करेगा ना, आपको अच्छा इंसान बना ही नहीं सकता वो। नेचर पहले पुरजोर कोशिश, मतलब जितनी अच्छी आपकी इम्तिहान हो रही है ना, उतना ही बड़ा सक्सेस होगा। मान लीजिए आपको खूब फेलियर पे फेलियर मिल रहा है, खूब फेलियर फेलियर मिल रहा है, लेकिन आप मेहनत करते रहे, तो जो आगे मिलेगा ना वो सब देखेंगे। जो लोग आपको ताना मार रहे होंगे, नहीं कर पा रहा, हो नहीं रहा, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, पढ़ता नहीं, वही शायद दो साल, एक साल, छह महीने बाद कुछ और कहेंगे, अरे मैं कहता तो था कि वो पढ़ता था लेकिन वो दिखाता नहीं था। मतलब सक्सेस के साथ सब कुछ चेंज हो जाता है। तो और सक्सेस बस एक चीज मांगती है, कंटिन्यूअस हार्डवर्क। तो क्या होता है ना कि एक दो सीड है, दो बीज हैं, आप दोनों को उसमें लगाओ, धरती में लगाओ और दोनों को पानी दो। एक बीज क्या होगा, वो फटाफट फटाफट पेड़ पेड़ बन जाता है, वो एक साल के अंदर बड़ा पेड़ बन गया, फल भी देने लगा। लेकिन कुछ बीज ऐसे होते हैं जो जमीन से निकलने में टाइम लेते हैं, वो दो साल ढाई साल में उनका पेड़ बनते हैं और फल वो भी देते हैं। लेकिन ऐसा थोड़ी था कि वो सीड्स खराब थे। वही आप लोग में कुछ बच्चों का जल्दी से ट्रैक पे आ जाते हैं, जल्दी सिलेक्शन हो जाता है, कुछ बच्चों का थोड़ा टाइम लेगा, लेकिन वो पेशेंस ही तो मांगता है। ज्यादातर लोग वो पेशेंस नहीं झेल पाते। बस दोनों ही एक बड़ा पौधा बनेंगे, दोनों ही फल देंगे, दोनों ही बहुत अच्छे हैं, लेकिन बस इंतजार और कंटिन्यूअस हार्डवर्क। हमें अपना काम करना है, कंटिन्यूअस हार्डवर्क। भगवान ने इतना अच्छा बनाया हमें, इसीलिए तो आप जाके मेहनत करो और मचाओ। सबसे यूनिक बनाए आप, देखो आपके जैसा कोई नहीं है, यू आर यूनिक. आसान है चीजें यार, करते रहो बस, है ना, कोशिश करते रहो, कुछ तो मिलेगा, बहुत अच्छा मिलेगा।